तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और ये जो वीडियो है आप लोगों के उर्दू For Beginners यानी कि यूएफबी का पार्ट 9 है। देखिए पार्ट 8 तक के वीडियो में मैं आप लोगों को 2, 3 और 4 अक्षर से मिलकर बने हिंदी के शब्दों को उर्दू में पढ़ना और लिखना बता दी थी, ठीक है। अब ये पार्ट 9 है और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को अब मात्रा वाले शब्द मतलब मात्रा वाले शब्दों को उर्दू में लिखना और पढ़ना बताऊंगी। और मात्रा वाले में भी कौन सा मात्रा वाला, तो आ मात्रा वाला, आ मात्रा वाले शब्द, ठीक है। तो आ मात्रा में भी दो अक्षर से मिलकर, दो अक्षरों से मिलकर बने आ मात्रा वाले शब्द को आज के इस वीडियो में हम लोग उर्दू में लिखना और पढ़ना सीखेंगे। तो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है, बहुत कुछ आप लोगों को कुछ नई चीज़ें भी जानने को मिलेगी और आप लोग जो पहले से जानते हैं वो भी आप लोगों का काम आएगा, ठीक है। तो वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को हिट कर लें यानी कि घंटी को दबा दें, और आप मेरा पूरा अंत तक वीडियो देखिए। और वीडियो अच्छा लगा और मैं जो कुछ भी समझाती हूँ आप लोगों को अगर समझ में आता है तब वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा, ठीक है। मैं आप लोग को फोर्स नहीं करूँगी कि नहीं वीडियो को लाइक ही कीजिए, आप अंत तक वीडियो देखिए और जो भी मैं आप लोग को समझाती हूँ अगर समझ में आता है तब लाइक शेयर कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो अब चलिए बिना देर के वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो देखिए दो अक्षरों से मिलकर बने आ मात्रा वाले शब्दों को मैं यहाँ पर लिख दी हूँ, ठीक है। जो सबसे पहला शब्द है वो है आज। आज को उर्दू में हम लोग कैसे लिखेंगे और कैसे पढ़ेंगे, तो देखिए सबसे पहला अक्षर क्या है, आ। आ को उर्दू में क्या कहते हैं ये सोचिए। आप लोग तो ऑलरेडी जानते हैं अ को उर्दू में अलिफ कहते हैं, ठीक है। और आ, ये जो आ है ये आप लोग आ जानते हैं, ये अ है और इसी अ में एक डंडा यानी कि एक लकीर खींच देते हैं तो ये आ हो जाता है। बट ये आ को उर्दू में अलिफ कहते हैं। अब अलिफ को आ बनाने के लिए हमें क्या करना होगा, तो देखिए एक सिंबल आता है ऐसे, ठीक है, आप लोग मैथ में भी पढ़े होंगे। तो ये वाले सिंबल को ना हम लोग बोलते हैं, ये एक तरह से डिज़ाइन ही आप लोग समझ जाइए। इस वाले सिंबल को हम लोग बोलते हैं मद। क्या बोलते हैं, मद। और ये भी एक मिनट, हाँ, ये जिस सेंटेंस, जिस हर्फ यानी कि जिस लेटर के ऊपर लग जाता है ना उसका प्रोनाउंसिएशन आ होने लगता है। तो देखिए यहाँ पर अलिफ से अ हो गया। अब इसको आ बनाने के लिए इसी अलिफ के ऊपर ये मद, ये जो मद है इसी को लगा दिया जाएगा। तो देखिए अलिफ पर आ क्या आ गया, तो मद आ गया, तो अलिफ मद ये हो गया आ, ठीक है। तो ये अलिफ से अ और ये अलिफ पर मद आ गया यानी कि अलिफ मद आ, ठीक है। तो यहाँ पर अलिफ को अ बोलेंगे और अलिफ मद आ को आ बोलेंगे, ठीक है।
तो यही वाला आ जो है, ये वाला आ अब यहाँ पर हम लोग यूज़ करेंगे। तो देखिए यहाँ पर अ, आ है, सबसे पहला अक्षर क्या है? आ। तो आ बनाने के लिए सबसे पहले आप अलिफ में क्या जोड़े? मध जोड़े। उसके बाद तो ये हो गया आ आप लोगों का। और फिर ज, ज को उर्दू में क्या कहते हैं ये आप लोग जानते ही हैं, ज को उर्दू में जीम कहते हैं। तो यहाँ पर आप लोग जीम लिख दीजिए, ठीक है। तो अब इन तीनों को जोड़िए, अलिफ के ऊपर मद आ जाएगा तो ये हो गया आप लोगों का आ, और लास्ट में ज जोड़ देना है यानी कि जिम जोड़ देना है। तो इसी के पास मिला कर रख दीजिए जिम। तो देखिए कितना सिंपल हो गया, आ अलिफ मद आ और ये हो गया जिम, तो ये हो गया आज। सिंपल। अलिफ पर मद जोड़ दिए तो आ हो गया, और लास्ट में ज लगा दिए यानी कि जिम लगा दिए तो ज हो गया, तो आज। इसी तरह आप लोग को आगे भी करना है। आगे देखिए अगला अक्षर, अगला शब्द है आम। आम में भी सबसे पहला अक्षर क्या है? आ। तो आ बनाने के लिए अलिफ में आप मध जोड़ेंगे, ठीक है, प्लस माँ को उर्दू में क्या कहते हैं? लास्ट अक्षर माँ है, माँ को उर्दू में मीम कहते हैं, तो यहाँ पर मीम लिखिए, ठीक है। अब इस अलिफ के ऊपर मध लगा दीजिए तो अलिफ मद आ हो गया, ठीक है, आ हो गया। अब लास्ट वाला म यानी कि मीम जोड़ देना है, ठीक है। तो यहाँ पर सिर्फ लाकर मीम यहाँ पर लगा दीजिए, तो ये हो गया अलिफ मद आ और ये हो गया मीम से म, तो आम। देखिए कितना आसान है। अब आगे बढ़िए, अगला शब्द तो देखिए साल। अब इसमें आ तो नहीं है, इसमें सा है। शुरू का अक्षर क्या है? सा। अब सा को आप लोग तो जानते हैं, सौ जो है उसको उर्दू में सीन कहते हैं, सीन से सौ। लेकिन सा बनाने के लिए हमें क्या करना होगा? तो देखिए हिंदी में इस तरह सौ लिखा जाता है और सा बनाने के लिए सौ के आगे एक लकीर यानी कि डंडा खींच दिया जाता है, तो ये हो जाता है सा। इन द सेम वे इस सीन में जो है ना, ये सीन हो गया आप लोगों का। अब इसको सा बनाने के लिए, सीन को सा बनाने के लिए आप लोगों को क्या करना होगा? क्या इसके ऊपर भी मध लगा देंगे? नहीं, ये जो मध है सिर्फ और सिर्फ अलिफ को आ बनाने के लिए लगता है, ठीक है। बाकी सभी हर्फ को, जैसे कि अलिफ को छोड़कर बे पे ते टे से बाकी सभी हर्फ के ऊपर मद नहीं लगता है। तो हम उसको आ की मात्रा में कैसे लाएंगे, हम उसका आ प्रोनाउंस कैसे करेंगे? तो देखिए ये सीन से सा हो गया। अब सा बनाने के लिए यानी कि सीन को सा बनाने के लिए ऊपर मद नहीं लगाना है, तो अब हम लोग करें क्या? तो देखिए क्या करना होगा हम लोगों को, ये सीन में न जो है ना वो अलिफ जोड़ देना है आप लोगों को। तो सीन में अलिफ जुड़ जाएगा ना तो सा हो जाएगा। तो देखिए अब कैसे जुड़ेगा। ये जो सीन है आप लोग जानते हैं सीन का हमेशा इतना ही भाग उठाया जाता है, तो इतना भाग उठा लीजिए, ये हो गया सीन, और इसी में अलिफ जोड़ दीजिए, ठीक है, तो ये हो गया सा। इस तरह उर्दू में सा लिखा जाता है। ये हो गया सीन से सा और ये आ, सीन में अलिफ जोड़ दिए तो ये हो गया आप लोगों का सा। जिस तरह हिंदी में ये होता है स और स के आगे एक लकीर यानी कि डंडा खींच देते हैं तो सा हो जाता है। इन द सेम वे सीन से स होता है और सीन में अलिफ यानी कि ये वाला डंडा जोड़ देते हैं ये वाला, तो ये हो जाता है सा। देखिए बहुत ज़्यादा सिंपल है, थोड़ा थोड़ा हिंदी से मिलता जुलता है।
एक बार फिर से स है, स के आगे आप डंडा यानी कि लकीर खींच देते हैं तो ये हो जाता है सा। इन the same way Urdu में सीन से सा और इसी सीन में अलिफ यानी कि ये वाला डंडा छोड़ जोड़ देते हैं। मैं इसको डंडा बोल रही हूँ आप लोग को और बेहतर तरीके से समझ में आने के लिए। तो जब ये अलिफ जोड़ देते हैं तो इस सीन में ये जब अलिफ जुड़ जाता है तो ये हो गया आप लोगों का सा, ठीक है। इसी तरह बाकी हर्फ में भी जुड़ता है अलिफ। बाकी सभी अलिफ को सिर्फ अलिफ में ही, अलिफ को आ बनाने के लिए ही अलिफ में मद जुड़ता है, बाकी किसी भी हर्फ में मद नहीं जुड़ता है, बाकी सभी हर्फ में अलिफ जुड़ता है। जैसे कि ता बनाना है, ठीक है, तो ता बनाने के लिए आप लोग को क्या करना होगा, पहले आप जानिए ते से ता होता है, ठीक है, ते से ता होता है। अब इसी में आप क्या कर दीजिए, अलिफ जोड़ दीजिए तो ता हो जाएगा। अब जोड़ेंगे कैसे, इन दोनों को मिला दीजिए। आप जानते हैं ते का इतना ही पार्ट उठता है तो इतना पार्ट उठाइए, ये हो गया ता, और इसी में अलिफ जोड़ दीजिए तो देखिए ये हो गया आप लोगों का ता। इसी तरह बाकी हर्फ भी जोड़ेंगे। मान लीजिए आप लोगों को आ, आ, शाह, ये जो बड़ी शिन से सा लिखना है तो देखिए ये होता है बड़ी शिन, ठीक है, और इसी को सा बनाना है तो इसी में अलिफ जोड़ दीजिए तो हो गया क्या, देखिए इस तरह ये हो गया बड़ी शीन और इसी में इस तरह शाह जोड़ दीजिए तो ये हो गया शाह, ठीक है। तो सिर्फ अलिफ को छोड़कर, सिर्फ अलिफ को छोड़कर बाकी सभी हर्फ में जो है ना अलिफ लगाकर उसका आ प्रोनाउंस किया जाता है और आ लिखा जाता है, ठीक है, आ की मात्रा। बट अलिफ में सिर्फ और सिर्फ मद लगता है, ठीक है, अलिफ में मद लगाकर उसको आ प्रोनाउंस किया जाता है और आ लिखा जाता है। बट अलिफ को छोड़कर किसी भी हर्फ में, चाहे वो बे हो, पे हो, टे हो, हे हो, दाल हो, डाल हो, कोई भी हर्फ क्यों ना हो, उसमें मद नहीं लगता है, याद रखिएगा, सिर्फ अलिफ में मद लगता है, और वो भी नहीं तो शुरू में रहता है तब। जैसे कि आम है तो अलिफ में मद जोड़ दिए तो अलिफ मद आ हो गया और मीम लास्ट में जोड़ दिए तो ये हो गया आम। अब यहाँ पर साल है तो अब सीन में आप लोगों को मद नहीं लगाना है, सीन में अलिफ लगाकर ये क्या हो गया, साल, सा हो गया। तो अब ये वाला जो सा है यहाँ पर लाइए, ये क्या किए, सीन, सीन में जब आप अलिफ जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा सा प्लस लॉ, लॉ को उर्दू में क्या कहते हैं, लाम कहते हैं। अब इन तीनों को मिलाना है तो कैसे मिलाएंगे मैं आप लोगों को बता रही हूँ, पहले इसको मिटा दूँ। चलिए, तो ये आप लोगों का सीन, सीन में जब आप अलिफ मिलाएंगे ये तो ये हो जाएगा सा, और उसके बाद लॉ, लॉ को उर्दू में लाम कहते हैं तो लाम लिख दी हूँ। अब इन तीनों को मिलाइए तो सा बनाइए पहले इन दोनों को, ये हो गया आप लोगों का सा, ठीक है, सीन में अलिफ जोड़ दिए तो सा हो गया, और इसी के पास सिर्फ लाम लाकर जोड़ दीजिए तो ये हो गया सीन अलिफ सा, और ये हो गया आप लोगों का ल। सीन में अलिफ जुड़ गया तो सा हो गया और ये ला हो गया तो साल। देखिए कितना अच्छा तरीका से और कितना आसानी से आप लोग मतलब लिख सकते हैं उर्दू को।
ठीक है। तो आगे अगला शब्द देखिए माह। माह, अब इसमें भी आ नहीं ना है, शुरू में आ मात्रा तो नहीं है, मतलब आ नहीं है, इस तरह आ रहता तब अलिफ में आप मद लगाते, यहाँ पर माँ है। तो अब माँ बनाने के लिए आप मीम में जो है ना मद ना लगाकर अलिफ जोड़ेंगे, ठीक है। मैं आप लोगों को ये बात तो आप लोगों को फिट कर लेना है अपने माइंड में कि सिर्फ अलिफ पर ही मद लगता है आ बनाने के लिए, बाकी सभी हर्फ में जो है ना मद नहीं लगता है, उसमें अलिफ लगता है आ बनाने के लिए। तो यहाँ पर माँ है तो मीम में आप अलिफ जोड़ेंगे माँ बनाने के लिए, ठीक है। प्लस लास्ट में ह है, ह को उर्दू में क्या कहते हैं, तो ह को उर्दू में कहते हैं हे, तो यहाँ पर हे लिख दीजिए, गोल अंडा की तरह बनता है, ठीक है। अब इन तीनों को मिलाइए, माँ बनाइए पहले इन दोनों को मिलाकर। माँ कैसे बनाएंगे, आप हमेशा जानते हैं कि मीम का जो है ना इतना ही भाग उठाया जाता है, तो उतना ही भाग उठा लीजिए, ये हो गया मीम, और इसी में अलिफ जोड़ दीजिए इस तरह, तो ये हो गया मीम में अलिफ जुड़कर माँ। और ये जो हे ह जो है उसको हे कहते हैं, तो इसको हे जो है ना इसको लाकर यहाँ पर जोड़ दीजिए, तो मीम में अलिफ जुड़ गया तो ये हो गया माह, और माँ हो गया, और ये हो गया आप लोगों का हे से ह, तो माह। देखिए कितना सिंपल है, बस आप लोग को थोड़ा सेंस यहाँ पर यूज़ करना है, ठीक है। आगे देखिए अगला है काम। काम में सबसे पहला अक्षर का। अब देखिए का बनाने के लिए मद तो उस पर लगाएंगे नहीं, काफ पर हमको अलिफ ही जोड़ना पड़ेगा। तो देखिए यहाँ पर का क लिख दीजिए, ये काफ से क हो गया आप लोगों का, प्लस इसको का बनाने के लिए इसमें अलिफ आप लोग जोड़ेंगे, प्लस लास्ट में माँ, माँ को उर्दू में मीम कहते हैं, तो यहाँ पर मीम लगा दीजिए। अब ये तीनों जुड़ जाएंगे। पहले काफ और अलिफ यानी कि इसको का बनाइए, इन दोनों को जोड़कर पहले का बनाइए। सबसे पहले इन दोनों को जोड़ना है का बनाने के लिए, ठीक है। तो कैसे जुड़ेंगे ये, तो आप लोग जानते हैं हमेशा जो है ना काफ का इतना ही पार्ट उठता है, इतना ही पार्ट, तो इतना ही पार्ट उठा लीजिए, देखिए ऐसे, ठीक है। अब इसी में ये जो अलिफ है ये ऐसे जोड़ दीजिए, तो देखिए ऐसे हो जाएगा, ठीक है। देखिए कितना सिंपल, ये ऐसे, तो ये हो गया काफ में अलिफ जुड़कर का, और लास्ट में मीम ले जाकर यहाँ पर रख देना है, कुछ नहीं करना है, लास्ट में मीम रख देना है। जितना भी लास्ट वाला वर्ड होता है, लास्ट वाला जो अक्षर होता है वो एकदम पूरा पूरा लिखा जाता है। जैसे कि देखिए लास्ट में ज है तो जिम को पूरा लिखाया गया है, म है तो मीम को पूरा लिखा गया है, ल है ल को मतलब लाम को पूरा लिखा गया है, ह है तो ह को भी पूरा लिखा गया है, म है तो मीम को भी पूरा लिखा गया है। लास्ट वाला जो है वर्ड होता है ना वो पूरा का पूरा लिखा जाता है, ठीक है। अब देखिए रात, रात में सबसे पहला अक्षर रा है, तो रा बनाने के लिए पहले आप सोचिए रा को उर्दू में क्या कहते हैं, तो रा को उर्दू में रे कहते हैं, ठीक है। अब इसको रा बनाने के लिए इसमें अलिफ जोड़ दीजिए, ठीक है। मद तो जोड़ सकते नहीं है क्योंकि मद तो सिर्फ अलिफ पर जुड़ता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर आ, रे में जब आप अलिफ जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा रा और त। त को उर्दू में ते कहते हैं, तो यहाँ पर ते लगा दीजिए, ठीक है। अब ये तीनों जुड़ जाएंगे। इनको जोड़ना बहुत ज़्यादा आसान है। इन दोनों को पहले रा बनाइए, ये रा और अलिफ जोड़कर पहले इन दोनों को रा बनाइए। तो रा कैसे बनाएंगे, देखिए ऐसे, ये हो गया दोनों आ, आ, मतलब एक दूसरे के पास आ गए तो ये हो गया रा, ये रे और इसी में अलिफ जोड़ दिए तो ये हो गया रा और ते से ता, तो ये ते जो है ना इसी के पास आकर यहाँ पर बैठ जाएगा। तो देखिए ये सिंपल है, इसमें कहीं जोड़ना होना नहीं है, ठीक है। तो रे में अलिफ जुड़ गया तो ये हो गया रा और ये हो गया ते से त, तो ये हो गया आप लोगों का रात। देखिए कितना सिंपल है। इस तरह आप बाकी सभी वर्ड्स को आसानी से उर्दू में लिख सकते हैं। अब आगे बढ़िए काल। काल को, काल में जो सबसे पहला अक्षर है वो है का। तो का को कैसे का बनाएंगे, उर्दू में कैसे लिखेंगे, तो देखिए क को उर्दू में काफ कहते हैं, तो यहाँ पर लिखिए काफ प्लस इसको अब का बनाने के लिए, अब इस काफ यानी कि क को का बनाने के लिए इसमें अलिफ जोड़ेंगे, अलिफ जोड़ दीजिए प्लस ल, ल को उर्दू में लाम कहते हैं, तो यहाँ पर लाम लिख दीजिए, ठीक है। अब सबसे पहले इस काफ या इस काफ और इस अलिफ, इन दोनों को मिलाकर का बनाइए। सबसे पहले आप लोग को का बनाना है, ठीक है। तो कैसे बनाएंगे, सिर्फ आप जानते हैं कि इतना ही पार्ट उठाया जाता है काफ का, तो इतना ही पार्ट उठाइए, ठीक है। थोड़ा यहाँ पर गोल कर दिया जाता है, ठीक है। और इसी में आप लोग को अलिफ जोड़ देना है। तो देखिए ये हो गया आप लोगों का का और इसी में आप लोगों को ल जोड़ देना है, ठीक है। तो ये हो गया ल। तो काफ में अलिफ जोड़ दिए तो ये हो गया का और ये हो गया आप लोगों का लाम से ल, काल। देखिए कितना सिंपल है। आगे बढ़िए शाख। शाख तो शाह है सबसे पहला अक्षर शाह। सबसे पहले सोचिए शाह को, तालाब शाह को उर्दू में क्या कहते हैं, तो बड़ी शीन यानी कि शीन कहते हैं। ये ये हो गया आप लोगों का शाह। और इसको शाह बनाने के लिए इसमें अलिफ जोड़ देंगे प्लस ख। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए ख को उर्दू में क्या कहते हैं, तो ख को उर्दू में खे कहते हैं, तो यहाँ पर सिंपल लिख दीजिए खे, ठीक। अब इन दोनों को जोड़ दीजिए, शाह शीन को और अलिफ को जोड़िए तभी तो शाह बनेगा ना। तो सबसे पहले इन दोनों को शाह बनाइए। कैसे बनाएंगे, आप जानते हैं हमेशा शीन का जो है ना इतना ही पार्ट उठता है, तो इतना ही पार्ट उठाइए। तो ये हो गया आप लोगों का शीन और इसी में अलिफ जोड़ देंगे तो ये हो गया शाह, ठीक है। क्या हो गया ये शाह। और अब इसमें लास्ट में ख जोड़ना है ना, तो इस खे को लाकर यहाँ पर रख दीजिए ख। शीन में अलिफ जुड़ गया तो शाह हो गया और ये हो गया ख, तो शाख, ठीक है। आगे बढ़िए शाम, इसको भी लिखना आसान है। शाम में सबसे पहला अक्षर शाह है, तो शाह को शाह को उर्दू में शीन कहते हैं, तो यहाँ पर लिखिए शाह प्लस इसको शाह बनाने के लिए अलिफ जोड़ दीजिए, बिल्कुल इसी तरह जिस तरह यहाँ पर आप लोग शाह बनाएं इन the same way यहाँ पर भी आप लोग शाह इसी तरह बनाएंगे। प्लस लास्ट में इसमें मीम आ रहा है, म आ रहा है, तो म को उर्दू में मीम कहते हैं, तो यहाँ पर मीम लिख दीजिए, ठीक है। अब ये तीनों जुड़ जाएंगे। देखिए सबसे पहले इन दोनों को जोड़िए शाह बनाने के लिए, तो इन दोनों को आप लोग जानते हैं इतना ही उठाना है और इसमें अलिफ जोड़ देना है। तो ये देखिए ये हो गया आप लोगों का सीन में अलिफ जुड़कर शाह और लास्ट में ले जाकर मीम जोड़ देना है। लास्ट वाला जो अक्षर होता है ना वो पूरा का पूरा लिखा जाता है। देखिए सभी में जो है ना लास्ट वाला अक्षर पूरा का पूरा लिखा है, तो देखिए मीम जो लास्ट अक्षर है वो भी पूरा लिखा जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया सीन में अलिफ जुड़कर, सीन में अलिफ जुड़कर शाह और ये हो गया मीम से म, शाम। बहुत ही सिंपल। आगे बढ़िए, राज, ठीक है। अब राज में जो सबसे पहला अक्षर है वो है रा। सबसे पहले सोचिए रा को उर्दू में क्या कहते हैं, तो रा को उर्दू में रे कहते हैं। अब इसको रा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे प्लस ये हो गया रा, और जौ, जौ को उर्दू में क्या कहते हैं, तो जीम कहते हैं। तो यहाँ पर जीम लिखिए फटाफट। अब आप लोगों को धीरे धीरे प्रैक्टिस करना है खुद से, ठीक है। तो ये हो गया। अब तीनों को जोड़ दीजिए। सबसे पहले इसको रा बनाइए, रा और अलिफ को, रे और अलिफ को जोड़िए तभी तो ये रा बनेगा ना। तो इसको जोड़ना क्या है, बस पास में लाकर रख देना है, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का रा, रे के पास अलिफ चला गया तो रा हो गया। और बस आप लोगों को ये जो ज है यानी कि जीम, इस इसको भी पास में लाकर रख देना है। तो ये देखिए रा, रे में अलिफ जुड़ गया तो रा और जिम से ज, राज। बहुत ही सिंपल, ठीक है। आगे बढ़िए, नाम। नाम तो लिखना बहुत ही आसान है और नॉर्मली हर जगह लिखा होता है नाम, आप लोग देखे भी होंगे। तो देखिए नाम कैसे लिखा जाता है। नाम का जो सबसे पहला अक्षर है वो है ना। ना में सब, ना को उर्दू में क्या कहते हैं सबसे पहले ये सोचिए। तो ना को उर्दू में नून कहते हैं, तो नून यहाँ पर लिखिए प्लस, अब इस ना को ना बनाने के लिए इसमें आप अलिफ जोड़ेंगे प्लस माँ, माँ को उर्दू में मीम कहते हैं, तो मीम यहाँ पर लिखिए, ठीक है। फिर अब ये जोड़ेंगे तो देखिए ना में पहले अलिफ जोड़ दीजिए, जोड़कर ना बनाइए पहले। तो कैसे जोड़ेंगे, देखिए आप लोग जानते हैं कि ना का सिर्फ इतना ही भाग उठता है, ठीक है। तो देखिए इतना से हो गया आप लोगों का नौ, ये नून आ गया, और उसके बाद से ये हो गया आप लोगों का अलिफ, इसी में आकर जोड़ देना है, ठीक है। तो देख रहे हैं, तो ये हो गया नून में अलिफ जोड़कर ना, और इसी के लास्ट में अब म जोड़ना है ना, मीम, तो इसी के लास्ट में सिर्फ मीम लाकर इस तरह रख दीजिए। तो नून में अलिफ जोड़कर क्या हो गया, ना हो गया, और ये हो गया आप लोगों का मीम से म, तो नाम। सिंपल, इस तरह नाम लिखाता है, ठीक है। आगे बढ़िए, नाज। नाज में सबसे पहला अक्षर है ना, तो वही वाला बात करना है आप लोग को। सबसे पहले सोचना है कि ना को उर्दू में क्या कहते हैं, तो नीम, नून कहते हैं, सॉरी नून कहते हैं। प्लस इस ना को अब ना में चेंज करने के लिए, यानी कि ना को ना बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे प्लस ज़। ज़ को उर्दू में क्या कहते हैं, देखिए ये जो ज़ है नीचे बिंदु है, ठीक है, ये जो ज़ है नीचे बिंदु वाला ज़ है, तो इसको उर्दू में कहते हैं ज़े। तो देखिए यहाँ पर दे देंगे ज़े, ठीक है। तो ये हो गया ज़े से ज़। अब ये तीनों जुड़ जाएंगे। सबसे पहले इन दोनों को ना बनाइए, तो ना बनाने के आप तो यहाँ पर तो बना ही थे ना नू में अलिफ जोड़कर, तो देखिए ये हो गया आप लोगों का ना और ज़े, ज़े से ज़ होता है, बस आप लोगों को लास्ट में ज़े ले जाकर जोड़ देना है, ठीक है। तो नू में अलिफ जोड़कर ना हो गया और ज़े से ज़ हो गया, तो नाज, ठीक है। आगे बढ़िए, तार।
देखिए तार, तार में सबसे पहला अक्षर ता है। सबसे पहले सोचिए कि ता को उर्दू में क्या कहते हैं, तो ता को उर्दू में ते कहते हैं, तो यहाँ पर ते लिख दीजिए। अब इस ता को ता बनाने के लिए इसमें अलिफ जोड़ेंगे प्लस र, र को उर्दू में रे कहते हैं, तो यहाँ पर अच्छा से रे लिख दूँ मैं, एक मिनट, हाँ तो ये हो गया आप लोगों का रे। अब ये तीनों जुड़ जाएंगे। सबसे पहले इस त में अलिफ को जोड़ दीजिए, यानी कि इसको इन दोनों को जोड़कर पहले ता बनाना है आप लोगों को, तब लास्ट में ले जाकर। हमेशा का यही रूल है कि सबसे पहले अगर शुरू वाला जो शुरुआत वाला जो अक्षर है अगर वो आम मात्रा वाला है तो सबसे पहले आप उन दोनों को जोड़ेंगे। जैसे कि ता है तो सबसे पहले आप इन दोनों को जोड़ेंगे, फिर लास्ट में लास्ट वाला अक्षर जोड़ेंगे, ठीक है। तो देखिए इन दोनों को जोड़िए। आप हमेशा जानते हैं कि ते का जो है ना इतना ही पार्ट उठाया जाता है, तो देखिए इतना पार्ट उठा लिए, ये हो गया ते से त, और इसी में आप लोग लास्ट में अलिफ जोड़ देंगे ऐसे, तो ये हो गया ते में अलिफ जोड़कर ता, ता हो गया ना। अब लास्ट में र जोड़ देना है, तो ये ये वाला जो र है यानी कि रे लाकर सिर्फ बैठा दीजिए लास्ट में, तो ये हो गया ते में अलिफ जोड़कर ता और रे से र, तार। देखिए कितना सिंपल तार लिखा गया। काट, तार काट, काट, काट में सबसे पहला अक्षर का, क को उर्दू में काफ कहते हैं, तो यहाँ पर फटाफट लिखिए काफ प्लस क को उर्दू, क से का बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे प्लस ट, ट को उर्दू में क्या कहते हैं, तो ट को उर्दू में टे कहते हैं, तो यहाँ पर लिखिए टे, ठीक है। ये जो ऊपर है ना, एक बार फिर से मैं आप लोग को लिख कर दिखा दे रही हूँ। देखिए ऐसे टे लिखा जाता है और ऊपर इस तरह बी की तरह दे दिया जाता है, ठीक है। तो ये हो गया टे से ट। अब सबसे पहले इन दोनों को का बनाइए जोड़कर, तो आप जानते हैं हमेशा कि काफ का इतना ही पार्ट उठाया जाता है, तो इस तरह आप क्या कीजिए, इस ये वाला हो गया का और इसी में आप अलिफ जोड़ दिए तो ये हो गया का, काफ में काफ में अलिफ जोड़कर का हो गया, और टा अब आप लोग को लास्ट में जोड़ देना है यानी कि ये टे, तो सिर्फ लास्ट में ले जाकर इस टे यानी कि ट को बैठा दीजिए, तो ये हो गया काफ में अलिफ जोड़कर का और लास्ट में टे से ट, तो काट, तार काट, ठीक है। तो ये हो गया। अब आगे फटाफट बढ़िए, अब हम लोग जल्दी जल्दी करेंगे कि इतना से आप लोग सीख गए, अब आप लोग खुद से ही इमेजिन कर सकते हैं कि आगे जो है कैसे बने, आगे हम लोग कैसे उर्दू में लिखेंगे, ये खुद से आप लोग अब बना सकते हैं I think, ठीक है। तो देखिए अगला जो शब्द है वो है भार। तो सबसे पहले सोचिए कि भ को उर्दू में क्या कहते हैं। मैं आप लोगों को बताई हूँ कि जिस तरह बी से ब और बी में एच जोड़कर बी एच से भ होता है, इन the same way Urdu में बे से ब होता है, और जब बे में एच जोड़ते हैं यानी कि ये वाला हे जोड़ते हैं, एच को उर्दू में ये हे कहते हैं। तो जिस तरह बी से ब और बी में एच मिलाकर बी एच से भ, इन the same way बे से ब और बे में एच यानी कि हे मिलाकर बे में हे मिलाकर ये हो जाता है भ। देखिए ये इसका ये इतना भाग बे का और इसी में हे जोड़ देते हैं, तो बे में हे मिलाकर क्या हो जाता है भ। तो इस तरह भ लिखा जाता है उर्दू में।
ठीक है। तो अब इस भा आप लोगों को लिखना है ना, तो सबसे पहले आप भ लिखिए, तो ये हो गया आप लोगों का भ। अब इसको भा बनाने के लिए इसमें आप अलिफ जोड़ देंगे, ठीक है। तो ये हो गया अलिफ प्लस र, र को उर्दू में रे कहते हैं। अब इन तीनों को आप लोग को जोड़ देना है। सबसे पहले मैं ये मिटा दूँ, एक मिनट। हम्म, तो देखिए भार में सबसे पहला अक्षर था भा, ठीक है, भा। तो सबसे पहले आप लोग सोचें कि भ को उर्दू में क्या कहते हैं, तो भ को लिख दिए यहाँ पर। अब इसको भा बनाने के लिए अलिफ लगा दिए, फिर र को उर्दू में रे कहते मतलब लिख दिए। अब देखिए इसको जोड़ेंगे कैसे, बस ये भ जो है ना पूरा का पूरा यहाँ पर उतार दीजिए, ठीक, ये भा हो गया। अब इसको भा बनाने के लिए तो अलिफ जोड़ेंगे ना, तो देखिए यहीं पर ले जाकर इस तरह अलिफ जोड़ दीजिए। तो भ में अलिफ जोड़ दिए तो भा हो गया, और ये र, र को लास्ट में ले जाकर सिर्फ चिपका दीजिए। बस लास्ट वाला जो अक्षर है ना उसको लास्ट में ले जाकर चिपका देना है। देखिए हर चीज़ आ में जो है ना लास्ट वाला जिम जो है वो चिपक गया है, मीम जो है लास्ट में चिपक गया है, लाम भी चिपक गया है, है मतलब लास्ट वाला जो अक्षर होता है वो पूरा का पूरा चिपक जाता है जाकर, ठीक है। तो देखिए भे में अलिफ जुड़ गया तो भा, और रे जाकर चिपक गया यानी कि रे से रा तो भार। आगे बढ़िए चाल, ठीक है। तो चाल में सबसे पहला अक्षर चा, चा को उर्दू में क्या कहते हैं ये सोचिए, तो चा को उर्दू में चे कहते हैं, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का चे से चा। बस इसको चा बनाने के लिए अलिफ जोड़ देंगे प्लस ल, ल को उर्दू में क्या कहते हैं तो लाम कहते हैं, तो बहुत ज़्यादा सिंपल है, तो यहाँ पर ल लिख दीजिए, ठीक है। अब सबसे पहले इन दोनों को मिलाकर चा बनाइए, ठीक है। तो मिलेंगे कैसे आप लोग जानते हैं, च का जो है ना इतना ही पार्ट उठाया जाता है, तो इतना पार्ट उठा लीजिए, तो ये हो गया च, और इसी में ले जाकर आप लोग को अलिफ जोड़ देना है। देख रहे हैं हर वर्ड में चाहे वो कोई भी वर्ड हो, बस आप लोग को अलिफ जोड़ देना है तो उसका प्रोनाउंस आ होने लगेगा, ठीक है। उसको आप लोग प्रोनाउंस आ करने लगेंगे, बस आप लोग को अलिफ जोड़ देंगे तो किसी भी वर्ड, किसी भी अक्षर में, सॉरी, किसी भी अक्षर में अगर लास्ट में आप अलिफ ले जाकर जोड़ दिए तो उसका प्रोनाउंसिएशन क्या होने लगेगा, आ होने लगेगा। बस अलिफ को आ बनाने के लिए मद जोड़ते हैं, ठीक है। तो देखिए ये चौ में अलिफ जोड़ दिए, ये हो गया चा, और ल, ल को उर्दू में लाम, तो लाम को बस लास्ट में ले जाकर चिपका देना है, तो चिपका दिए। तो चे में अलिफ यानी कि चा में अलिफ जुड़कर चा हो गया, और लाम से ल तो चाल, ढाल, चाल, उसके बाद ढाल। अब ढाल कैसे लिखेंगे, ढाल में जो सबसे पहला अक्षर है वो ढा, तो ढा को उर्दू में क्या कहते हैं आप लोग सोचिए, क्योंकि मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुकी हूँ ढ को उर्दू में क्या कहते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर ध्यान दीजिए, जिस तरह डी से ड और डी में एच जोड़कर डी एच से ध, ढ, डी से ड और डी में एच जोड़कर डी एच से ढ, इन द सेम वे डाल से ड और डाल में जब आप एच यानी कि हे जोड़ देते हैं तो डाल में एच यानी कि हे जोड़कर ये हो जाता है आप लोगों का ढ, तो इस तरह लिखा जाता है ढ, ठीक है। तो सबसे पहले आप लोग ढ यहाँ पर लिख लीजिए, ठीक है, यहाँ पर ढ लिख दिए।
अब इसको ढा बनाने के लिए अलिफ तो जोड़ेंगे, तो अलिफ लिख दीजिए, प्लस ल, ल को उर्दू में लाम कहते हैं तो यहाँ पर लाम लिख दीजिए, ठीक है। अब इन तीनों को जोड़ना है। सबसे पहले मैं यहाँ पर मिटा दूँ, तो देखिए ढा और ल, ठीक है। तो सबसे पहले इन दोनों को मिलाइए, ढा को, तो ढा जो है ना, ये सबसे पहले ढा को उसी तरह का उसी तरह लिख देना है, तो ये हो गया ढा। अब इसी में ये जो हे है ना, हाँ, इसी के इसी में ले जाकर आप लोग को अलिफ जोड़ देना है इस तरह। देखिए ढ था, अब इसी ढ में आप अलिफ जोड़ दिए तो ये क्या हो गया, ढा हो गया। अब इसमें आप क्या कीजिए, लास्ट में ल यानी कि लाम ले जाकर चिपका दीजिए। तो ढ में अलिफ जोड़ दिए तो ढा हो गया और लाम से ल, ढाल। देखिए कितना सिंपल। आगे बढ़िए, शान। अब फटाफट करते हैं, ठीक है। शाह को उर्दू में बड़ी शीन कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर शीन लिख दीजिए, सीन, शीन से शाह, और इसको शाह बनाने के लिए अलिफ जोड़ते हैं, प्लस ना, ना को उर्दू में नून कहते हैं। फटाफट बनाइए। सबसे पहले शाह को, शाह को जोड़िए, इन दोनों को जोड़िए। तो जोड़ेंगे कैसे, इन इतना ही पार्ट उठाया जाता है शीन का, तो इतना पार्ट उठाइए, ये हो गया शीन, और इसी में अलिफ जोड़ दीजिए तो ये हो गया आप लोगों का शाह और ना यानी कि नून ले जाकर चिपका दीजिए। तो सीन में अलिफ जोड़कर शाह और नून जुड़ गया यानी कि ना जुड़ गया तो शान। आगे बढ़िए, नाक। नाक में सबसे पहला अक्षर ना है, तो ना को उर्दू में क्या कहते हैं, सबसे पहले सोचिए तो नून कहते हैं। अब इसी को ना बनाने के लिए अलिफ जोड़ दीजिए प्लस क, क को उर्दू में काफ कहते हैं, तो यहाँ पर काफ लिख दीजिए। कैसे जुड़ेंगे भाई, तो सबसे पहले इन दोनों को ना जोड़िए, पहले ना को जोड़िए, ठीक है, इन दोनों को जोड़िए तो इसका जो है इतना ही पार्ट उठेगा। तो देखिए ये हो गया ना और इसी में अलिफ जोड़ दिए तो ये हो गया ना, नून में अलिफ जुड़कर ना हो गया, और लास्ट ये जो काफ है ना, ये ला जाकर ले जाकर बस चिपका देना है आप लोगों को। लास्ट वाला जो अक्षर होता है वो पूरा का पूरा लिखा जाता है, आप इसमें भी देख सकते हैं, इसमें भी देख सकते हैं, लास्ट वाला जो अक्षर है वो पूरा का पूरा लिखाया है, ठीक है। तो नून में अलिफ जुड़कर ना हो गया और काफ से का हो गया नाक। आगे बढ़िए, सार। सीन, सीन को सीन से सा होता है, प्लस इसी में आप लोगों को सा बनाने के लिए अलिफ जोड़ देना है, प्लस र, र को उर्दू में रे कहते हैं, तो तीनों जुड़ जाएंगे। सीन में अलिफ जोड़ दीजिए तो ये हो गया सीन में अलिफ जोड़कर सा, इसी सीन में मैं ये अलिफ ले जाकर जोड़ दी तो सा हो गया और लास्ट में रे, सार। आगे बढ़िए, भाग। भाग में जो सबसे पहला अक्षर है वो है भा। भा को उर्दू में क्या कहते हैं, तो मैं किस तरह लिखते हैं मैं आप लोग को ऑलरेडी बताई। जिस तरह बी से ब, बी एच से भ, इन द सेम वे बे से ब और बे में एच मिला देते हैं तो बे में एच मिलाकर इस तरह लिखा जाता है भ, ठीक है। तो ये हो गया भ। अब इसी में आप लोगों को अलिफ जोड़ देना है, भा बनाने के लिए अलिफ जोड़ दिए प्लस ग, ग को उर्दू में क्या कहते हैं, तो गाफ कहते हैं, तो यहाँ पर गाफ लिखिए फटाफट, ठीक है। अब इन दोनों को पहले जोड़कर भा बनाइए, ठीक है। तो देखिए जोड़ेंगे कैसे, भ का भ जो है ना बिल्कुल उसी तरह लिख देंगे भ, और इसी के लास्ट यहाँ जो निकला है ना इसी में ले जाकर अलिफ जोड़ देंगे, तो भ में अलिफ जुड़ गया तो हो गया भा। अब लास्ट में आप लोग को ये गाफ जो है ना ग, इसको ले जाकर चिपका देना है, तो भ में अलिफ जुड़कर भा और गाफ से ग, तो भाग। देखिए कितना सिंपल है। इस तरह आप हज़ारों लाखों वर्ड जो है ना खुद से क्रिएट कर कर आप लोग खुद से उर्दू में लिख सकते हैं और पढ़ सकते हैं। आगे बढ़िए, वाह।
वाह, आप लोग सुने होंगे, वाह वाह क्या बात है। तो यहाँ पर जो है वाह को उर्दू में कैसे लिखेंगे, तो सबसे पहला अक्षर देखिए वाह, वाह है वाह। तो सबसे पहले सोचिए कि वाह को उर्दू में क्या कहते हैं, तो वाह को उर्दू में वाव कहते हैं, ठीक है, वाव, ठीक है। तो ये हो गया वाव से वाह। अब वाह बनाने के लिए इसको अलिफ जोड़ेंगे, ठीक, ये हो गया वाह। अब इसको वाह बनाने के लिए अलिफ जोड़ दिए प्लस ह, ह को उर्दू में हे कहते हैं, तो ये हे जोड़ दीजिए, गोल वाला है, छोटी है, ठीक है। तो अब ये सबसे पहले इन दोनों को जोड़िए, इन दोनों को जोड़कर वाह बनाइए। तो जोड़ना कुछ नहीं है, बस इन दोनों को ले जाकर पास में चिपका देना है। देखिए ये हो गया आप लोगों का वाह, वाह, वाह में अलिफ जुड़ गया तो ये हो गया वाह, और लास्ट में ये हे जो है ना ले जाकर चिपका देना है। तो ये हो गया आप लोगों का वाह में अलिफ जुड़कर वाह और लास्ट में ह जुड़ गया है तो वाह, ठीक है। आगे बढ़िए, गाय। देखिए ये बहुत ही मतलब नॉर्मल शब्द है जो कि हर कोई, हर इंसान सुना होगा गाय को, ठीक है ना। तो गाय में सबसे पहला अक्षर है क्या है, गा। गा को उर्दू में क्या कहते हैं, गाफ कहते हैं। तो यहाँ पर सिंपली आप क्या कर दीजिए, गाफ लिख दीजिए। अब इस ग को गा बनाने के लिए अलिफ जोड़ दीजिए, प्लस लास्ट में क्या है, ये य है, तो य को उर्दू में क्या कहते हैं, तो ये कहते हैं। और वो भी नहीं तो बड़ी ये यहाँ पर आप लोगों को लिखना है, ये है बड़ी ये, इससे इसका मतलब होता है य, ठीक है। तो सबसे पहले इन दोनों को जोड़कर गा बनाइए। कैसे जोड़ते हैं आप लोग जानते हैं, गाफ का जो है ना इतना ही पार्ट उठाया जाता है, ठीक है। तो देखिए इतना ही पार्ट उठाकर आप लोग क्या कर दीजिए, इस गाफ में ऐसे जोड़ दीजिए, ठीक है। तो इस गाफ में क्या हो गया, ये अलिफ जुड़ गया, तो ये हो गया गा, ठीक है। अब लास्ट में ये जोड़ देना है, यानी कि य जोड़ देना है, तो ये ले जाकर ऐसे जोड़ दीजिए, तो ये हो गया आप लोगों का गाय। और यहाँ पर एक छोटा सा ऐसे दे दिया जाता है, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का सिंपल सा गाय, ठीक। आगे बढ़िए, चार। ये तो सिंपल है चार लिखना। चार में सबसे पहला अक्षर क्या है, चा। चा को उर्दू में क्या कहते हैं, तो चे कहते हैं। तो सबसे पहले चे यहाँ पर लिख दीजिए, प्लस इस अभी चे से चा हो गया। अब इसको चा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे तो अलिफ जोड़ दिए, प्लस रा, रा को उर्दू में रे कहते हैं, तो फटाफट लिखिए यहाँ पर, ठीक है। अब ये जो है ना तीनों जुड़ जाएंगे। सबसे पहले चौ में अलिफ जोड़कर इसको चा बनाइए, तो सिंपल बात है, इतना ही आप लोगों को उठाना है। तो ये हो गया आप लोगों को चौ में अलिफ जोड़कर चा और लास्ट में रे ले जाकर चिपका देना है। तो चौ में अलिफ जोड़कर चा हो गया और रे से रा चार। उसी तरह आठ लिखिए। अब देखिए यहाँ पर जो है ना, ध्यान दीजिए, यहाँ पर आ है, ठीक है। तो आ बनाने के लिए आप क्या करते हैं, सबसे पहले सोचिए अ को उर्दू में क्या कहते हैं। तो अ को उर्दू में हम लोग अलिफ कहते हैं, ठीक है। वही वाला बात फिर से आ रहा है, शुरू में क्या था आज, यहाँ पर भी शुरू में क्या है आ, तो अ को उर्दू में अलिफ कहते हैं। अब इसको आ बनाने के लिए अब अलिफ के ऊपर मध जोड़ेंगे। ऐसा नहीं है कि अलिफ के पास एक और अलिफ जोड़ देंगे, नहीं, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आप लोग को शुरू में तो बताई ही, आप लोग जान ही चुके होंगे। तो देखिए अ को उर्दू में अलिफ कहते हैं और अलिफ के ऊपर जब आप लोग मध जोड़ देंगे, ये मध जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा आ प्लस ठ। ठ को उर्दू में क्या कहते हैं, और कैसे लिखते हैं मैं आप लोगों को बताई हूँ कि जिस तरह टी से त और टी में एच जोड़कर टी एच से ठ, इन द सेम वे टे से त और टे में एच यानी कि हे जोड़ देते हैं तो टे में एच जोड़कर ये हो जाता है ठ। तो इस तरह लिखा जाता है ठ। अब ये जुड़ेंगे कैसे, देखिए अलिफ के ऊपर मद लगा दीजिए, इन दोनों को जोड़कर आ बना दीजिए, तो ये हो गया अलिफ के ऊपर मद लगाकर आ, ठीक है। सिर्फ आप लोगों को अलिफ के ऊपर ही मद लगाना है और किसी भी हर्फ में नहीं, ठीक है। तो अलिफ में मद जोड़ दिए तो ये हो गया आ, ठीक है। और आ में बस आप लोगों को ये ठ जोड़ देना है, ये जो ठ है यहीं पर ले जाकर बस चिपका देना है, तो ये हो गया आप लोगों का ठ। अलिफ में मद जोड़ दिए तो ये हो गया आ और ये हो गया ठ, आठ। सिंपल। आगे बढ़िए सात, ये तो बहुत ज़्यादा सिंपल है, आसान है। सौ को उर्दू में सीन कहते हैं, तो फटाफट लिखिए सीन प्लस, थोड़ा लंबा हो गया, एक मिनट अच्छा से लिख दूँ क्योंकि ये वाला भी तो मुझको बताना है ना, तो ज़्यादा बड़ा लिखूंगी तो फिर ये वाला मैं कहाँ बताऊंगी, ठीक है। तो देखिए सीन से सौ हो गया। अब इसको सौ बनाने के लिए अब इसमें अलिफ जोड़ेंगे, ना कि मद जोड़ेंगे। मैं आप लोगों को बार बार बता रही हूँ कि अलिफ में जो है ना सिर्फ मद जुड़ता है उसको आ बनाने के लिए, बाकी सभी हर्फ में जो है ना अलिफ जुड़ता है, ठीक है, उसको आ बनाने के लिए, ठीक है। तो ये सीन में अलिफ जोड़ दिए तो ये हो जाएगा सा प्लस त, त को उर्दू में ते कहते हैं, तो ये हो गया। अब तीनों जुड़ जाएंगे। सबसे पहले इन दोनों को जोड़कर सा बनाइए, तो इतना ही उठाना है आप लोगों को। देखिए तो ये हो गया सीन में अलिफ जोड़कर सा, ठीक है, और लास्ट में ते यानी कि त जोड़ देना है, सात। आगे बढ़िए दास, ठीक है। तो दास को सबसे पहले सोचिए कि द को उर्दू में क्या कहते हैं, तो द को उर्दू में दाल कहते हैं, तो यहाँ पर दाल लिख दीजिए प्लस, अब दाल से द हो गया, अब इसको दा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे तो दा हो गया प्लस सौ, सौ को उर्दू में सीन कहते हैं, तो यहाँ पर लिख दीजिए सीन, ठीक है। अब सबसे पहले इन दोनों को जोड़कर दा बनाइए, तो जोड़ना क्या है, मन एक दूसरे के पास आकर चिपक जाएंगे, तो ये हो गया आप लोगों का दाल में अब अलिफ जोड़कर दा और लास्ट में आप लोगों को सीन जोड़ देना है, तो दाल में अलिफ जोड़कर दा और सीन से सौ, दास, सिंपल। आगे बढ़िए पार। अब खुद से आप लोग मेरे बनाने से पहले आप खुद बनाकर चेक कीजिए और फिर मेरे से मिला लीजिए कि हाँ आप लोग सही लिख पा रहे हैं कि नहीं, ठीक है। तो पार है, पार में सबसे पहला अक्षर पा, पा को उर्दू में सबसे पहले सोचिए पा को उर्दू में क्या कहते हैं, तो पे कहते हैं, तो यहाँ पर पे लिख दीजिए। अब इस पे, पे से प हो गया, अब इसको पा बनाने के लिए अलिफ जोड़ना होगा प्लस र, र को उर्दू में रे कहते हैं। थोड़ा मैं भी गलत ही, मतलब थोड़ा उतना अच्छा से नहीं बन पा रहा है। देखिए ये हो गया रे, जल्दी जल्दी लिख रही हूँ तो थोड़ा अच्छा हर्फ जो है ना थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा हो जाए, बट कोई दिक्कत नहीं है। ये हो गया रे से रा, ठीक है। तो अब सबसे पहले इन दोनों को जोड़कर पा बनाना है आप लोगों को, तो जोड़िए इन दोनों को। यहाँ पर प का सिर्फ इतना ही भाग उठाया जाता है, तो देखिए ये हो गया प और इसी में आप लोग अलिफ जोड़ दिए, तो प में अलिफ जोड़कर क्या हो गया पा, और लास्ट में र जोड़ देना है ना, यानी कि ये रे, तो बस ले जाकर रे चिपका दीजिए। तो प में अलिफ जोड़कर पा और रे से र, पार। देखिए बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। इन द सेम वे आप लोग इसको भी आसानी से लिख सकते हैं। देखिए दाल, दाल में सबसे पहला अक्षर क्या है? दा। दा को उर्दू में क्या कहते हैं? तो दाल कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर लिखिए दा, दाल, ठीक है। देखिए यहाँ पर दाल है और द को उर्दू में भी दाल कहते हैं, ठीक है, ये कंफ्यूज नहीं होइएगा। ये दाल खुद लिखा है और सबसे पहला अक्षर क्या है? दा। तो दा को उर्दू में दाल कहते हैं, तो यहाँ पर दाल लिख दीजिए। प्लस अब इस द को दा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे, प्लस ल को उर्दू में लाम कहते हैं। अब ये तीनों जोड़कर दाल बनाएंगे। कैसे? सबसे पहले इन दोनों को जोड़कर दा बनाइए। तो जोड़ना क्या है, दोनों को पास लाकर चिपका देंगे। तो ये हो गया दाल में अलिफ जोड़कर दा और लास्ट में ल यानी कि लाम। तो ये हो गया लाम से ल, दाल, सिंपल। तो देख लीजिए दाल ऐसे ही लिखा जाता है, आगे कहीं लिखना हो आप लोगों को तो दाल इसी तरह लिखेंगे, ठीक है। अब आता है बात नाश की। नाश, तो देखिए यहाँ पर ना है सबसे पहले, तो नौ को उर्दू में नून कहते हैं, तो यहाँ पर फटाफट नून लिख दीजिए। प्लस नून से तो ना हो गया, बट ना बनाने के लिए अलिफ तो जोड़ना ही है आप लोगों को, तो जोड़ दिए। प्लस श, तलाबे श है, तो तलाबे श को उर्दू में ये वाला बड़ी शीन कहते हैं, ठीक है। अब इन तीनों को जोड़ देना है। सबसे पहले इन दोनों को जोड़कर ना बनाइए। तो कैसे जुड़ेंगे? तो देखिए ऐसे जुड़ेंगे। मैं आप लोगों को बता ही चुकी हूँ कि इतना ही पार्ट उठाया जाता है और फिर अलिफ जोड़ दिया जाता है। तो नून में अलिफ जोड़कर ना हो गया, और लास्ट में शीन जोड़ देना है। तो ये देखिए शीन ले जाकर आप लोग को सिर्फ चिपका देना है। तो ये हो गया आप लोग का नाश। आगे बढ़िए ज़ार। देखिए ये जो है ना ज़ के नीचे बिंदु है, तो ये वाले ज़ को ज़े कहते हैं। मैं आप लोगों को बताई भी थी वहाँ पर, नाज में भी बताई थी कि अगर ज़ के नीचे बिंदु रहेगा तो ज़े होता है। तो देखिए यहाँ पर भी ज़ार है, यानी कि ज़ के नीचे बिंदु है, तो ज़े से ज़ हो गया, प्लस इसको ज़ा बनाना है तो अलिफ जोड़ेंगे, तो ये हो गया ज़ा प्लस रा। रा को उर्दू में रे कहते हैं। अब तीन दोनों को जोड़ दीजिए, तीनों को जोड़ देना है आप लोगों को। तो सबसे पहले इन दोनों को जोड़कर ज़ा बनाइए, तो ये हो गया आप लोगों का ज़ा। बस लास्ट में ले जाकर चिपका देना है। थोड़ा अच्छा से मैं लिख दूँ। देखिए ये हो गया ज़ और इसी में अलिफ जोड़ दिए तो ये हो गया ज़ा, और लास्ट में रे जोड़ दीजिए तो ये हो गया ज़ार। आगे बढ़िए झाग। झाग में जो सबसे पहला अक्षर है वो है झा। झा को जो है ना, सबसे पहले सोचिए कि झा को उर्दू में क्या कहते हैं। तो जिस तरह जे से जा और जे में एच जोड़कर यानी कि जे एच से झा होता है, इन द सेम वे जिम से जा और जिम में एच जोड़ते हैं यानी कि हे जोड़ते हैं, तो जिम में एच मिलाकर झ होता है। तो देखिए इस तरह झ लिखा जाता है, ठीक है, सिंपल, ठीक है। तो ये हो गया झ। तो अब इसको झा बनाने के लिए अलिफ जोड़ देंगे प्लस ग। ग को उर्दू में क्या कहते हैं? गाफ कहते हैं। तो फटाफट यहाँ पर लिखिए, जोड़ दीजिए। सबसे पहले इन दोनों को जोड़कर झा बनाइए। तो झा के ये दोनों कैसे जुड़ेंगे? तो सिंपल है, जिस तरह झ लिखा है ना बिल्कुल उसी तरह उतार दीजिए यहाँ पर झ का झ, और लास्ट में यहीं पर ले जाकर आप लोग को अलिफ जोड़ देना है यहाँ पर।
ठीक है। तो झ में अलिफ जुड़ गया तो ये हो गया झा, और प्लस लास्ट में ग ले जाकर चिपका देना है पूरा का पूरा, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का झाग। आगे बढ़िए लाश। लाश में जो सबसे पहला अक्षर ला है, ला को उर्दू में क्या कहते हैं? तो लाम कहते हैं। तो इस तरह लाम लिख दीजिए। प्लस अब लाम से तो ला हो गया, इसको ला बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे, प्लस श, तलाबे श को उर्दू में शीन कहते हैं, तो यहाँ पर बड़े शीन लिख दीजिए, ठीक है। अब देखिए इन दोनों को पहले जोड़कर आप लोगों को ला बनाना है, तो जुड़ेंगे कैसे? आप लोग हमेशा जानते हैं कि लाम का जो है ना इतना ही पार्ट उठाया जाता है, तो देखिए सिर्फ इतना ही पार्ट, ठीक है। तो देखिए मैं उतना ही पार्ट उठा ली। अब ये हो गया लाम, और इसी में आप लोग को अलिफ ऐसे जोड़ देना है। देख रहे हैं दोनों जो है ना एक ऐसे रहेगा, ये लाम हो गया और इसी में ये अलिफ जुड़ गया, तो लाम में अलिफ जुड़कर ला हो गया, और इसी में आप लोगों को सीन जोड़ देना है। ये देखिए सीन ले जाकर चिपका देना है, तो लाम में अलिफ जुड़कर ला हो गया और सीन से शा हो गया, तो लाश, ठीक। फटाफट आगे बढ़िए मान। मान में सबसे पहला अक्षर माँ, माँ को उर्दू में मीम कहते हैं, तो मीम फटाफट लिखिए। मीम से माँ हो गया, लेकिन अलिफ जोड़कर इसको माँ बना देंगे, और ना को उर्दू में नून कहते हैं। तीनों जुड़ेंगे। सबसे पहले माँ बनाइए, तो आप लोग हमेशा जानते हैं कि मीम का इतना ही पार्ट उठाया जाता है, तो ये हो गया आप लोगों का माँ, मीम में अलिफ जुड़कर माँ और नून से ना, लास्ट में नून ले जाकर चिपका देना है, तो मान हो गया। ताम, सबसे पहला अक्षर है ता, ठीक है। ता को उर्दू में ते कहते हैं, तो यहाँ पर ते लिख दीजिए, प्लस ते से ता हो गया, लेकिन इसको ता बनाने के लिए अलिफ जोड़ देंगे, लास्ट में म है तो मीम जोड़ देंगे, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले इन दोनों को जोड़कर ता बनाइए, सिर्फ इतना ही पार्ट उठाना है, तो ये हो गया आप लोगों का ते में अलिफ जुड़कर ता और लास्ट में मीम से माँ, यानी कि मीम को ले जाकर चिपका देना है, तो ताम, मान, ताम। इस तरह आप जो है ना ल, आ, मतलब एक तरह से शब्दों को जोड़कर एक सेंटेंस भी क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। तो आगे बढ़िए झाम। झाम में सबसे पहला अक्षर है झा, और झा को उर्दू में क्या कहते हैं? देखिए यहाँ पर भी बताई थी झाग था, तो झा इस तरह लिखा जाता है, ठीक है। तो ये हो गया झ, ठीक। और इसको झा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे, प्लस एक मिनट अच्छा से लिख दूँ, प्लस माँ, माँ को उर्दू में मीम कहते हैं, ठीक है। तो एक मिनट मैं भी जल्दी जल्दी में थोड़ा एक्साइटेड हो जा रही हूँ, थोड़ा अच्छा से माँ बनाया जाए। यहाँ पर देखिए ऐसे, ठीक। तो सबसे पहले इन दोनों को जोड़कर झा बनाइए, तो झा आप जिस तरह यहाँ पर झा जोड़े थे उसी तरह यहाँ पर भी जोड़ना है, झ, झ हो गया। अब इसी में लास्ट में अलिफ ले जाकर जोड़ देना है, झ में अलिफ जोड़कर झा हो गया। अब यहाँ पर ग लास्ट में गा जोड़ रहे थे तो झाग हो जा रहा था, अब यहाँ पर आप लोग को म जोड़ना है, तो ये हो जाएगा झाम, ठीक है। लास्ट में मीम से म, तो झा में अलिफ जोड़कर झा और मीम से म, झाम हो गया। आगे बढ़िए गाल, गाल, ठीक है। तो सबसे पहला अक्षर है गा, गा को उर्दू में क्या कहते हैं? तो गाफ कहते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर, ठीक है, गाफ लिख लीजिए, गाफ से गा प्लस इसको अलिफ जोड़कर गा बना देंगे और लाम से ल, तो यहाँ पर लाम लिख दीजिए। अब सबसे पहले इन दोनों को जोड़कर गा बनाइए।
आप लोग जानते हैं कि ग का सिर्फ इतना ही पार्ट उठाया जाता है, तो देखिए इतना ही पार्ट उठाइए, बस यहाँ पर ये जो सीधा है ना, बस इसको गोल कर देना होता है, ठीक है। और इस तरह आप लोग को सीधा ये जो अलिफ है ये जोड़ देना है, ये जो अलिफ है बस आप लोग को जोड़ देना है। तो गाफ में ये जो अलिफ है, इतना गाफ का पार्ट उठाए तो गाफ से गा हो गया और इसमें अलिफ जोड़ दिए तो गाफ में अलिफ मिलाकर क्या हो गया, गा, और लास्ट में ल यानी कि लाम ले जाकर चिपका देना है, तो गाल लिखा गया। देखिए आगे बढ़िए, बाल। बाल नाम से तो आप लोग परिचित होंगे, हर इंसान के पास अपना बाल होता है, ठीक है। तो यहाँ पर बा में सबसे पहला अक्षर ब है, तो ब को उर्दू में बे कहते हैं, तो यहाँ पर बे लिख दीजिए फटाफट। और इसको बा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे प्लस ल, ल को उर्दू में लाम कहते हैं, तो यहाँ पर सिंपली आप ल लिख देंगे यानी कि लाम लिख देंगे। अब इन दोनों को जोड़कर सबसे पहले आप लोग बा बनाएंगे। आई थिंक आप लोगों को सारा चीज़ माइंड में घुसा होगा, अब आप लोग समझ पा रहे होंगे कि कैसे बनाया जाता है और कैसे लिखा जाता है और कैसे पढ़ा जाता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर बा बनाने के लिए इस बे का इतना ही पार्ट उठाकर और इसी में अलिफ जोड़ दिए। देखिए ये बे हो गया और इसी में ये अलिफ में जोड़ दी। देखिए फिर से देखिए ये बे हो गया और इसी में मैं अलिफ जोड़ दी थी, तो ठीक है। तो ये हो गया बे में अलिफ जुड़कर बा और लाम यानी कि ल ले जाकर लास्ट में चिपका देना है। तो बे में अलिफ जुड़कर बा हो गया और लाम से ला हो गया। आगे बढ़िए, जाल, ठीक है। तो जाल में सबसे पहला अक्षर क्या है, जा। जा को उर्दू में क्या कहते हैं, तो जिम कहते हैं, तो यहाँ पर जिम फटाफट लिख दीजिए प्लस जा। अब ये हो गया जा से जा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे प्लस ला, ला को उर्दू में लाम कहते हैं, तो फटाफट आगे बढ़िए। <clears throat> पहले इन दोनों को जोड़कर जा बनाइए, तो सिंपली बात है कि ये हो गया आप लोगों का जा और इसी में अलिफ जोड़ दिए तो जा और लास्ट में ल चिपका दिए तो जाल हो गया। राह, राह में सबसे पहला अक्षर रा है, राह में सबसे पहला अक्षर रा है, तो रा को उर्दू में रे कहते हैं, प्लस इसको रा बनाने के लिए अलिफ जोड़ दिए प्लस ह, ह को उर्दू में हे कहते हैं, तो अब ये जुड़ जाएंगे। सबसे पहले इन दोनों को जोड़कर रा रा बनाइए, तो इन दोनों को पास ला दीजिए, ये हो गया आप लोगों का रा और इसी में लास्ट में ले जाकर हे चिपका दीजिए, तो रे में अलिफ जुड़ गया तो रा और हे से ह, राह। आगे बढ़िए, बाप। तो बाप में बा है सबसे पहले, तो ब को उर्दू में बे कहते हैं। देखिए बाप भी देख लीजिए कि कैसे लिखा जाता है। ब को उर्दू में बे कहते हैं, तो ये हो गया बे से ब। अब इसको बा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे प्लस प, प को उर्दू में पे कहते हैं, ठीक है। तो अब इन तीनों को जोड़ देना है। तो अब इन दोनों को जोड़कर बा बनाएंगे आप लोग, ठीक है। तो आप लोग जानते हैं बे का इतना ही पार्ट उठता है, तो देखिए इतना ही पार्ट उठाकर ये हो गया बे से बा और इसी में मैं अलिफ जोड़ दी, ये वाला जो है ना ये अलिफ है, तो बे में अलिफ जुड़कर ये हो गया बा और लास्ट में ये जो पे है यानी कि प ले जाकर चिपका देना है, तो ये हो गया बे में अलिफ जुड़कर बा और पे से प, बाप। देखिए इस तरह बाप लिखा जाता है। चलिए आगे बढ़िए, नाल।
तो नाल में सबसे पहला अक्षर ना है, तो ना को उर्दू में नून कहते हैं, तो यहाँ पर नून लिख दीजिए। अब इसको ना बनाने के लिए अलिफ जोड़ देंगे, प्लस ल को उर्दू में लाम कहते हैं, तो इन तीनों को उसी तरह जोड़ देना है। सबसे पहले इन दोनों को जोड़ेंगे तो ये हो गया आप लोगों का ना और लास्ट में ल, तो नाल। आगे बढ़िए नाच, तो नाच में सबसे पहला अक्षर क्या है ना, तो ना को उर्दू में नून कहते हैं, प्लस ना बनाने के लिए अलिफ जोड़ देंगे, प्लस च, च को उर्दू में चे कहते हैं। बस आप आप, आप लोग खुद से बनाकर खुद से फास्ट कीजिएगा, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का ना और इन तीनों को जोड़ दीजिए। तो इन दोनों को सबसे पहले जोड़कर ना बनाएंगे तो ये हो गया आप लोगों का ना, ठीक है, और लास्ट में च यानी कि चे जोड़ देना है, तो ये हो गया आप लोगों का च। नू में अलिफ जोड़कर ना और चे से च, नाच। तो ये था दो अक्षर से मिलकर बने आ मात्रा वाले शब्द, ठीक है। और यहाँ पर एक चीज़ और ध्यान दीजिए, ये जितने भी शब्द को मैं आप लोगों को उर्दू में पढ़ना लिखना बताई, ये सिर्फ शुरुआत में ही इसका मात्रा आ था, यानी कि शुरू में ही इसका आ मात्रा था। जैसे कि आज में आ, आम में शुरू में ही सिर्फ आ आ रहा है, साल में, माह में, काम में, रात में, काल में, लास्ट में तो आ नहीं आ रहा है ना, सिर्फ शुरू में आ मात्रा आ रहा है। तो अब मैं आप लोगों को उस तरह के शब्द पढ़ाने जा रही हूँ, उर्दू में लिखना सिखाने जा रही हूँ और पढ़ना सिखाने जा रही हूँ, जिसके लास्ट में भी आ मात्रा है। जैसे कि माला, तो माला में भी देखिए, माँ में भी आ मात्रा आ रहा है शुरू वाले अक्षर में भी, और लास्ट वाला जो अक्षर है ला, उसके भी मतलब लास्ट वाले अक्षर में भी आ मात्रा आ रहा है, यानी कि माला, काला, जो इस तरह के शब्द है जिसके लास्ट में भी आ मात्रा है, यानी कि दोनों में भी आ मात्रा है, उस तरह के उर्दू के शब्द को कैसे लिखेंगे, ये सारी चीज़ें मैं आप लोगों को अब बताऊंगी। ये तो सिर्फ शुरुआत में आ मात्रा वाला था, भार, चाल, सिर्फ शुरू में ही आ मात्रा था। अब मैं आप लोगों को दोनों अक्षर में अगर आ मात्रा रहेगा तो कैसे इसको लिखेंगे उर्दू में, ये मैं बताने जा रही हूँ, ठीक है। तो पहले ले लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीन शॉट। हाँ, तो अब चलिए उन लफ्ज़ों को देख लेते हैं जो कि दो अक्षर से मिलकर तो बने हैं वो शब्द, लेकिन उनके दोनों अक्षरों में आ की मात्रा है। जैसे कि देखिए पहला पहला शब्द जो है वो है काला, ठीक है, ये पहला लफ्ज़ है काला, जिसके दोनों अक्षरों में आ की मात्रा है। का में भी आ की मात्रा है, ल में भी आ की मात्रा है, यानी कि काला, ठीक है। तो इसको कैसे लिखेंगे, तो सबसे पहले जो शुरू का अक्षर है, पहला अक्षर वो है का। तो सबसे पहले सोचिए कि क को उर्दू में क्या कहते हैं, वही वाला जो पीछे पहले अभी मैं आप लोग को बताई ना, बिल्कुल उसी तरह शुरू का उसी तरह करना है। तो क को उर्दू में काफ कहते हैं, उसी तरह आप लोग को करना है। अब इसको का बनाने के लिए अलिफ जोड़ देंगे, प्लस अब देखिए ल ला है ना, तो सबसे पहले सोचिए कि ल को उर्दू में क्या कहते हैं, तो ल को उर्दू में लाम कहते हैं। तो लाम से तो ला हो गया, बस इसको ला बनाने के लिए इसको भी, इसके भी लास्ट में क्या जोड़ेंगे, अलिफ जोड़ देंगे। तो अब काफ में अलिफ जुड़कर का हो जाएगा और लाफ में अलिफ जुड़कर ला हो जाएगा, तो ये दोनों अलग अलग जुड़ेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले इन दोनों को जोड़िए, काफ में अलिफ जोड़कर का बनाइए, और आप लोग जानते हैं कैसे जुड़ता है, ये लोग दोनों कैसे जुड़ेंगे, काफ का इतना ही पार्ट उठेगा, यानी कि इस तरह करके ये गोल हो जाता है और इसी में ये अलिफ जुड़ जाता है। तो ये हो गया काफ में अलिफ जुड़कर का, अब इसके लास्ट में सिर्फ ला जोड़ देना है, तो ला जोड़ने के लिए इन दोनों को जोड़ना पड़ेगा, लाम और अलिफ को ला बनाने के लिए। तो देखिए लाम का इतना ही पार्ट उठाएंगे, देख रहे हैं, तो लाम का इतना ही पार्ट उठा लीजिए, ठीक है, और इसी में आप अलिफ जोड़ दीजिए ऐसे, ठीक है। तो ये हो गया लाम और इसी में अलिफ जुड़ गया, तो लाम में अलिफ जुड़कर ला, तो काफ में अलिफ जुड़कर का और लाम में अलिफ जुड़कर ला, तो काला। देखिए सिंपल इसी तरह काला लिखा जाएगा। बस थोड़ा सा का डिफरेंस है जो कि मैं आप लोगों को पहले बताई, जिसके सिर्फ शुरू में ही आ मात्रा था, उसके लास्ट में पूरा का पूरा अक्षर लिखा जा रहा था, बट यहाँ पर लास्ट में भी आ मात्रा है, इसीलिए अब लास्ट में भी आप लोग अलिफ जोड़ेंगे। अब लास्ट में हर अक्षर में आ है ना, आ की मात्रा है, तो हर अक्षर के लास्ट में जो है ना अलिफ जुड़ा ही रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर अगला शब्द देखिए, चलिए समझ में आ जाएगा, सीक्वेंस में चलेंगे ना एक एक करके तो आप लोग को और अच्छे तरीके से समझ में आएगा, ठीक है। तो देखिए माला, तो माला में सबसे पहला अक्षर क्या है, माँ। तो सबसे पहले सोचिए कि माँ को उर्दू में क्या कहते हैं, तो माँ को उर्दू में मीम कहते हैं। तो मीम से तो माँ हो गया, बट माँ बनाने के लिए इसको अलिफ जोड़ना पड़ेगा, ठीक है। फिर उसी तरह ला है लास्ट वाला अक्षर, तो सबसे पहले सोचिए कि ला को उर्दू में क्या कहते हैं, तो ला को उर्दू में लाम कहते हैं। अब लाम से तो ला हो गया, बट इसको ला बनाने के लिए इसके भी लास्ट में अलिफ जोड़ेंगे। तो अब देखिए ये मीम में अलिफ जुड़कर माँ हो जाएगा और ये लाम में अलिफ जुड़कर ला हो जाएगा। तो जोड़िए सबसे पहले, पहले माँ को जोड़िए। तो माँ बनाने के लिए सबसे पहले मीम का इतना ही पार्ट उठाएंगे, तो ये हो गया मीम, और इसी में अलिफ जोड़ देंगे, तो मीम में अलिफ जुड़कर माँ हो गया। अब ला को जोड़ना है, तो अब देखिए जिस तरह यहाँ पर ला को जोड़े, इन द सेम वे यहाँ पर भी आप लोग ला को जोड़ेंगे। देखिए ये इस तरह लाम का इतना पार्ट उठाना है और इसी में आप लोगों को अलिफ जोड़ देना है। तो मीम में अलिफ जोड़कर माँ हो गया और लाम में ये जो लाम है इसी में ये अलिफ जुड़कर ला हो गया, तो माँ और ला, माला, ठीक है। आगे बढ़िए, नाला, ठीक है। तो नाला में सबसे पहला अक्षर ना है, तो ना को उर्दू में नून कहते हैं। तो यहाँ पर नून से तो ना हो गया, बट इसको ना बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे प्लस ला, ला को उर्दू में लाम कहते हैं और इसको ला बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे, सिंपल। तो देखिए सबसे पहले इन दोनों को जोड़कर ना बनाइए, फिर इन दोनों को जोड़कर ला बनाइएगा। तो इन दोनों को ना बनाइए, तो आप लोग जानते हैं ना कि इतना ही पार्ट उठकर इस तरह करके ना हो गया। तो ये हो गया आप लोग का नून में अलिफ जुड़कर ना और लाम में अलिफ जुड़कर देखिए ये ला लाम हो गया और इसी में अलिफ जुड़ गया तो ला, लाम में अलिफ जुड़कर ला, तो ना प्लस ला, नाला, ठीक है। इसी तरह सिंपल बाकी जितने भी है ना सब इसी तरह बनेंगे। जैसे कि देखिए लाला, तो लाला में सबसे पहला अक्षर क्या है, ला, तो ला को उर्दू में लाम कहते हैं, तो लाम से ला हो गया प्लस ला बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे और फिर से ला है तो फिर लाम से ला होता है और फिर अलिफ जोड़ देंगे तो ला हो जाएगा। तो ये दो बार लाला है। तो देखिए इन दोनों को पहले जोड़िए, ला बनाइए, तो ये जो लाम है लाम में अलिफ जुड़ गया तो ये ला हो गया और फिर एक बार और जोड़ना है ला, तो फिर से एक बार और जोड़ दिए ला, ठीक है। तो लाम में अलिफ जुड़कर ला, फिर लाम में अलिफ जुड़कर ला, ला और ला, ला ला, इस तरह लाला लिखाता है, ठीक। आगे बढ़िए साला, साला में सबसे पहला अक्षर सा है, सा को उर्दू में सीन कहते हैं, तो यहाँ पर सीन लिख दीजिए। अब सीन से सा हो गया, बट इसको सा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे, प्लस ला है तो ला को उर्दू में लाम कहते हैं, तो लाम से ला हो गया, बट ला बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे। तो सबसे पहले इन दोनों को जोड़कर सा बनाइए, तो इन दोनों को जोड़कर सा बना दिए, सीन में अलिफ जोड़कर सा हो गया। और इन दोनों को जोड़कर लाम में अलिफ जोड़कर ला बनाइए, तो देखिए लाम में अलिफ जोड़कर ला बना दिए, ठीक है। तो सा प्लस ला, साला, बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। आगे बढ़िए, मामा। तो मामा में आप लोग जानते ही होंगे, मामा को हर किसी का मामा होता है। तो देखिए, बट देखिए यहाँ पर माँ है, तो माँ को उर्दू में मीम कहते हैं, तो यहाँ पर मीम लिखिए, मीम से माँ प्लस, अब इसको माँ बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे, प्लस फिर माँ है तो मीम से माँ, फिर इसी को माँ बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे। अब देखिए सबसे पहले इन इस ये मीम और इस अलिफ को जोड़कर माँ बनाएंगे, फिर इस मीम और इस अलिफ को जोड़कर माँ बनाएंगे, तो दो बार माँ और माँ होगा, ठीक है। तो यहाँ पर पहले इन दोनों को जोड़िए, मीम में अलिफ को जोड़िए, तो मीम में अलिफ जोड़कर ये हो गया माँ, और फिर मीम में अलिफ जोड़कर ये हो गया माँ, तो माँ प्लस माँ, मामा। आगे बढ़िए, नाना, इसको भी लिखना आसान है, नून से ना होता है प्लस ना हो गया, अब इसको ना बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे, प्लस फिर ना है तो नून से ना हो गया, प्लस इसको ना बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे। तो इसको पहले इन दोनों ना को जोड़िए, फिर इन दोनों ना को जोड़िएगा, मतलब इस नून में अलिफ जोड़िए, फिर इस नून में अलिफ जोड़िएगा। सबसे पहले इन दोनों को जोड़िए, तो इसका नून का इतना ही पार्ट उठता है। तो देखिए नून में अलिफ जुड़ गया, ये नून हो गया और ये अलिफ हो गया, तो नून में अलिफ जुड़कर ना हो गया, फिर से नून में अलिफ जोड़कर ना बनाइए, तो ना प्लस ना, नाना, ठीक है। आगे बढ़िए, काका। तो काका में सबसे पहला अक्षर क्या है, का। तो का को उर्दू में सबसे पहले सोचिए क्या कहते हैं, तो काफ कहते हैं। काफ से क हो गया, बट का बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे, प्लस फिर से का है तो काफ से क हो गया, इसको का बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे। तो सबसे पहले इस काफ और इस अलिफ को जोड़िए और का बनाइए। तो आप लोग जानते हैं सिर्फ इतना ही पार्ट उठता है। तो इस तरह करके आप लोग काफ में अलिफ जोड़िए, तो ये हो गया आप लोगों का का, और फिर से आप लोग को का जोड़ना है, यानी कि फिर इस काफ में अलिफ जोड़ेंगे तो फिर से वही वाला होगा, तो का प्लस का, का का। आगे बढ़िए, चाचा, बहुत ज़्यादा सिंपल है, ठीक है। तो चाचा में सबसे पहला अक्षर है चा, तो चौ को उर्दू में क्या कहते हैं, चे कहते हैं। तो यहाँ पर चे से चा हो गया, बट चा बनाने के लिए इसमें भी अलिफ जोड़ना पड़ेगा, फिर से चा है तो चे से चा, बट इसको भी चा बनाने के लिए लास्ट में अलिफ जोड़ना पड़ेगा, ठीक है। तो देखिए चे में जब आप अलिफ जोड़ेंगे तो आप जानते हैं कि इतना ही पार्ट उठाया जाता है, तो चे यानी कि चौ में इस तरह अलिफ जोड़कर ये हो गया आप लोगों का चा, और फिर से इस चौ में अलिफ जोड़ देंगे तो ये हो गया आप लोगों का चा, तो चा प्लस चा, चा चा। तो यहाँ पर आप लोग एक चीज़ ध्यान दीजिएगा कि जिस तरह यहाँ पर काफ क है और इसके आगे आकार लग गया है, का हो गया है। इन द सेम वे इसी तरह काफ में भी अलिफ लग गया है, यानी कि एक खड़ा खड़ा एक डंडा लगे। जिस तरह इस काफ के क के आगे एक डंडा यानी कि लकीर खींच दिया गया है तो का हो गया है, उसी तरह इस काफ के आगे एक डंडा यानी कि लकीर खींच दिया गया तो का हो गया है। ला के आगे लास्ट में क्या है, एक लकीर है, डंडा है, उसी तरह इस लाम के भी आगे क्या है, एक डंडा है, लकीर है, ठीक है। तो थोड़ा हिंदी से मिलता जुलता है, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर एक चीज़ और ध्यान दीजिए, इस दो अक्षर से मिलकर बने शब्द के लास्ट में आ मात्रा होता है ना, तो उसके लास्ट में अलिफ ज़रूर आप लोगों को देखने को मिलेगा। यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखिएगा, ठीक है। जैसे कि मामा है तो मीम अलिफ, मीम में अलिफ जुड़कर माँ हो गया और फिर मीम में अलिफ जुड़कर माँ हो गया, तो इसके लास्ट में आप लोग को अलिफ देखने को मिल रहा है। इन द सेम वे नाना में भी देखिए लास्ट में अलिफ देखने को मिलेगा, काका में भी आप लोग को अलिफ देखने को मिलेगा, चाचा में भी लास्ट में अलिफ देखने को मिल रहा है, इसमें भी सब में लास्ट में अलिफ देखने को मिलेगा अगर वो शब्द के लास्ट में आ मात्रा है तो। यहाँ पर लास्ट में ला है इसीलिए लास्ट में आप लोगों को अलिफ देखने को मिल रहा है, लास्ट में माँ है तो इसीलिए लास्ट में आप लोगों को अलिफ देखने को मिल रहा है। तो जिस शब्द के लास्ट में अगर आ मात्रा रहेगा ना, उस शब्द के अगर उर्दू लिखेंगे तो उसके भी लास्ट में मतलब अलिफ रहेगा, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोगों को ध्यान रखना है। आगे बढ़िए पापा। पापा में सबसे पहला अक्षर क्या है, प। तो प को उर्दू में सबसे पहले पे कहते हैं, तो यहाँ पर पे लिख दीजिए, पे से पा। अब इसको पा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे, उसी तरह फिर से पा लिखना है तो पे से पा प्लस इसमें अलिफ जोड़ेंगे। तो देखिए सबसे पहले इस पे को, पे में अलिफ जोड़कर पा बनाइए, तो देखिए ये हो गया आप लोगों का पा, ठीक है। पे में अलिफ जोड़ दिए तो पा हो गया, और इसी तरह फिर से एक बार और कर दीजिए तो पापा, सिंपल। इसके भी लास्ट में देखिए अलिफ आ रहा है। जिस भी शब्द के लास्ट में आ मात्रा आएगा, देख रहे हैं माला लास्ट में आ, देखिए माँ माँ लास्ट में आ, जिस भी शब्द के लास्ट में आ आएगा उसको अगर उर्दू में लिखा जाएगा ना तो उसके उर्दू के लास्ट वाले अक्षर में जो लास्ट वाला अक्षर होगा, लास्ट वाला हर्फ होगा, वो अलिफ होगा। पापा का, चाचा का, काका का, नाना का, माला का, सबके लास्ट में क्या है, अलिफ अलिफ है, ये मत भूलिएगा, ठीक है। आगे बढ़िए टाटा। तो टाटा में सबसे पहला अक्षर टा है, टा को उर्दू में टे कहते हैं, ठीक है। प्लस ट को अब टा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे, प्लस फिर टे से टा और इसको टा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे। सबसे पहले इस टे को अलिफ में, इस टे में अलिफ जोड़कर टा बनाइए। तो देखिए टे का इतना ही पार्ट उठाइए, इतना पार्ट उठाकर अलिफ इसमें जोड़ दीजिए, तो ये हो गया टा, और फिर से एक बार और टा, इन दोनों को जोड़कर टाटा, ठीक है। आगे बढ़िए मारा। मारा में जो सबसे पहला अक्षर है वो है माँ। माँ को उर्दू में मीम कहते हैं, तो ये हो गया मीम से माँ, बट इसको माँ बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे, प्लस रा है, रा को उर्दू में रे कहते हैं और रा को रा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे, ठीक। तो अब देखिए सबसे पहले इन दोनों को जोड़िए माँ, मीम में अलिफ जोड़कर माँ बनाइए, तो ये देखिए मीम हो गया आप लोगों का और इसी में आप लोग अलिफ जोड़ दिए, तो मीम में अलिफ जोड़कर माँ हो गया और लास्ट में आप लोग को बस रा जोड़ देना है। तो देखिए रे के लास्ट में क्या हो गया, रा, मतलब रे में अलिफ जुड़ गया तो रा, मीम में अलिफ जुड़कर माँ और रे में अलिफ जुड़कर रा, तो मारा। आगे बढ़िए दाता।
दाता में जो सबसे पहला अक्षर है वो क्या है? दा। द को उर्दू में क्या कहते हैं? तो दाल कहते हैं। तो यहाँ पर दाल लिख दीजिए। दाल से दा हो गया, बट इसको दा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे। इन द सेम वे ता है तो ता को उर्दू में ते कहते हैं और इस ता को ता बनाने के लिए इसके भी लास्ट में अलिफ जोड़ेंगे। तो यहाँ पर थोड़ा ठीक से मैं ता बना दूँ, ठीक है। तो देखिए दाल में अलिफ जोड़कर सबसे पहले इसको दा बनाइए। तो देखिए दाल में अलिफ जोड़कर दा हो गया और ता, ता मतलब ते में अलिफ जोड़कर ता बनाना है तो देखिए ते में अलिफ जोड़कर ता हो गया। दाल में अलिफ जोड़कर दा और ते में अलिफ जोड़कर आप क्या बना दिए? ता। तो दा प्लस ता, दाता। ठीक है, आगे बढ़िए आना। अब इस आना के पहला वाला अक्षर देखिए वो क्या है? आ। और आ बनाने के लिए अ को उर्दू में क्या कहते हैं? तो अ को उर्दू में अलिफ कहते हैं। अब अलिफ को आ बनाने के लिए आप लोग क्या करेंगे? क्या इसमें एक और अलिफ जोड़ देंगे? जिस तरह इस सबको आ बनाने के लिए क, क जैसे कि काफ से क होता है, इसको का बनाने के लिए अलिफ जोड़ दे रहे थे तो का बन जा रहा था। चौथा इसको चा बनाने के लिए चे में अलिफ जोड़ दे रहे थे तो चा बन जा रहा था। तो क्या यहाँ पर अलिफ से अ है तो इसमें भी एक और अलिफ जोड़ देंगे तो आ बन जाएगा? जी नहीं, मैं आप लोगों को शुरू में ही क्या बताई कि अलिफ को आ बनाने के लिए आप मद जोड़ेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर अलिफ में आप क्या जोड़ देंगे? मद। तो अलिफ में मद जुड़कर आ हो जाएगा, प्लस ना है तो सबसे पहले ना को उर्दू में नून कहते हैं, तो यहाँ पर फिर से नून लिखिए प्लस, अब इसको नून को नून से ना हो गया, अब इसको ना बनाना है तो अब आप इसमें अलिफ जोड़ेंगे। ठीक है, तो अब देखिए कैसे ये चारों जुड़ेंगे। तो सबसे पहले इन दोनों को जोड़कर आ बनाइए। अलिफ में मद जोड़कर ये हो गया आप लोगों का आ। अलिफ के ऊपर बस आप लोगों को ये मद लगा देना है, तो ये अलिफ के ऊपर मद जुड़कर क्या हो गया? आ। और ना है तो इस नून में बस आप लोग को अलिफ जोड़ देना है। तो देखिए ये हो गया नून और इसी में आप लोग अलिफ जोड़ दिए तो नून में अलिफ मिलाकर ना, तो आ और ना, आना। ठीक, सिंपल। आगे बढ़िए जाना। जाना में सबसे पहला अक्षर है जा। जा को उर्दू में क्या कहते हैं? तो जीम कहते हैं। तो जीम यहाँ पर फटाफट लिख दीजिए। जीम से जा हो गया, बट इसको जा बनाने के लिए अलिफ तो जोड़ेंगे, प्लस ना। ना को उर्दू में नून कहते हैं तो यहाँ पर नून लिखिए, प्लस ना बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे। अब इन पहले जिम में अलिफ जोड़कर जा बनाइए, फिर नून में अलिफ जोड़कर ना बनाइएगा। तो देखिए जिम में सबसे पहले अलिफ जोड़िए, तो जिम में अलिफ जुड़ गया तो ये हो गया जा, और नून में अलिफ जोड़िए तो नून में अलिफ जोड़कर क्या हो गया? ना, जाना। आगे बढ़िए बाबा। ये तो बहुत ज़्यादा सिंपल है, दोनों बार बा और बा है। तो देखिए बा को उर्दू में बे कहते हैं, आप लोग जानते ही हैं, तो यहाँ पर बे लिख दीजिए प्लस, अब बे से तो बा हो गया, बट बा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे, फिर प्लस बा है तो फिर बे से बा और इसी में अलिफ जोड़ देंगे तो बा हो जाएगा। तो पहले इन दोनों को जोड़कर बा बनाइए, बे में अलिफ जोड़ेंगे तो ये हो गया आप लोगों का बा, और फिर से बे में अलिफ जोड़ेंगे तो फिर बे में अलिफ जोड़कर बा, तो बा प्लस बा, बाबा। ठीक है, आगे बढ़िए खाना। ठीक है, तो सबसे पहले सोचिए कि ख को उर्दू में कैसे लिखते हैं। मैं आप लोग को बताई थी कि जिस तरह के से क और के एच से ख, इन द सेम वे काफ से क और काफ में एच मिलाते हैं यानी कि काफ में हे मिलाते हैं तो काफ में हे मिलाकर ख बनता है और ख इस तरह लिखा जाता है। तो ये हो गया ख। अब इसको खा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे प्लस ना है तो ना को उर्दू में नून कहते हैं और नून में जब आप अलिफ जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा ना। अब जोड़ कर देखिए, ख में पहले अलिफ जोड़कर खा बनाइए, तो देखिए ख को पूरा का पूरा यहाँ पर लिख देंगे, तो ये लिख दिए ख का। अब यहीं पर देख रहे हैं यहाँ पर ये अलिफ जोड़ देना है आप लोग को बस। तो ख में अलिफ जोड़कर ये हो गया खा, और ये जो नून है इसी में आप लोगों को अब इन नून और अलिफ को जोड़ना है तभी ना ना बनेगा, तो नून में अलिफ जोड़ दीजिए, तो ये हो गया नून में अलिफ मिलाकर ना, तो खा और ना, खाना। आगे बढ़िए लाना। तो लाना में सबसे पहला अक्षर ल, ल को उर्दू में लाम कहते हैं और ल को ला बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे प्लस नौ, नौ को उर्दू में नून कहते हैं प्लस अलिफ जोड़कर ना बनाएंगे। अब देखिए इन चारों को जोड़िए, तो लाम में अलिफ जोड़िए तो लाम में अलिफ जोड़कर ये हो गया ला, और नून में अलिफ जोड़ दीजिए। देखिए नून का इतना पार्ट उठाकर इसमें अलिफ जोड़ दीजिए तो नून में अलिफ जोड़कर ना हो गया, तो ला प्लस ना, लाना। ठीक, आगे बढ़िए साझा, बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, आप अब खुद से भी बना सकते हैं I think. ठीक है, तो साझा में तो सा में सबसे साझा में सबसे पहला अक्षर क्या है, सा। तो सा को उर्दू में सीन कहते हैं, तो सीन से सौ हो गया, बट सा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे प्लस झा। झा को उर्दू में क्या कहते हैं और किस तरह लिखते हैं, तो मैं आप लोगों को फिर से याद दिला रही हूँ, बताई थी कि जिस तरह जे से ज और जे एच यानी कि जे में एच मिलाकर जे एच से झा होता है, इन द सेम वे आप लोग उर्दू में भी जिम से जा होता है और जिम में जब एच यानी कि हे मिलाते हैं, जिम में हे मिलाकर झा होता है और लिखा जाता है ऐसे। ठीक है, तो ये हो गया झ प्लस इसको झा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे। अब पहले सीन में अलिफ जोड़कर सा बनाइए, और ऐसे आप लोग जानते हैं इस सीन में अलिफ जोड़ने के लिए सीन का इतना ही पार्ट उठाएंगे, तो इतना पार्ट उठा लीजिए, ये हो गया आप लोगों का सीन, और इसी में अलिफ जोड़ दीजिए, तो ये हो गया सीन में अलिफ जोड़कर सा, और आप लोगों को बस झे ये झ झ है इसमें अलिफ जोड़ देना है तो झा होगा। तो झ का पूरा जिस तरह झ है ना उसी तरह आप लोगों को झ लिखना है, तो ये हो गया आप लोगों का झ। अब इसी के लास्ट में देख रहे हैं यहाँ पर अलिफ आप लोग जोड़ देंगे, तो सीन में अलिफ जोड़कर झा सा और झ में अलिफ जोड़कर झा, तो सा प्लस झा साझा। ठीक है, आगे बढ़िए गाना। गाना में सबसे पहला अक्षर है गा, तो गा को सोचिए उर्दू में क्या कहते हैं, तो गा को उर्दू में गाफ कहते हैं, तो यहाँ पर गाफ फटाफट लिख दीजिए। गाफ से गा हो गया, बट इसको गा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे प्लस ना है, तो ना को उर्दू में नून कहते हैं, अब इसको ना बनाने के लिए फिर से अलिफ जोड़ेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले गाफ में अलिफ जोड़कर इसको पहले गा बनाइए, तो गाफ का इतना ही पार्ट उठाया जाता है, तो गाफ का इतना पार्ट उठा दीजिए, ऐसे गोल कर दीजिए और इसी में आप क्या कीजिए अलिफ जोड़ दीजिए, तो गाफ में अलिफ जोड़कर गा हो गया। अब नून में अलिफ जोड़िए तभी तो ना होगा ना, तो ये देखिए नून में अलिफ जुड़ गया तो ना, तो गा प्लस ना गाना। देखिए कितना आसानी से गाना लिखा गया। ठीक है, आगे बढ़िए राजा। राजा में सबसे पहला अक्षर रा है, रा को उर्दू में रे कहते हैं, प्लस रा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे, प्लस जा को उर्दू में जिम कहते हैं, जिम लिख दीजिए और इसको जा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे। अब फटाफट कीजिए क्योंकि इतना सारा मैं आप लोग को कर कर दिखा दी तो आप लोग को समझ में आ गया होगा कि हाँ आगे कैसे बनेगा। ठीक है, तो रे में सबसे पहले अलिफ जोड़िए तो रा होगा। तो देखिए रे के पास अलिफ को सिर्फ लिख दीजिए, इन दोनों को बस चिपका देना है, जोड़ने वाला कोई काम ही नहीं है, ये दोनों पास में आ जाएंगे तो रा हो जाएगा। तो रे में अलिफ जुड़कर क्या हो गया, रा हो गया। और उसके बाद से ये जिम का इतना ही पार्ट उठाया जाता है, तो जिम का इतना ही पार्ट उठाकर और इसमें अलिफ जोड़ दीजिए, तो जिम में अलिफ मिलाकर क्या हो गया, जा। तो रे में अलिफ जुड़कर रा और जिम में अलिफ जुड़कर जा, तो रा प्लस जा राजा हो गया। ठीक है, आगे बढ़िए दाना। दाना में सबसे पहला अक्षर दा है, तो दा को उर्दू में दाल कहते हैं, तो यहाँ पर दाल लिख दीजिए। और फिर दाल से तो दा हो गया, बट इसको दा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे पक्का। और उसके बाद से ना, ना को उर्दू में नून कहते हैं और इसको ना बनाने के लिए अलिफ तो जोड़ेंगे ही। तो अब इन चारों को जोड़िए, द में अलिफ को जोड़िए तभी तो दा होगा। तो देखिए दा, ये जो दाल है, दाल है यानी कि द है, इसमें अलिफ जोड़ दिए तो ये हो गया दा, प्लस नून में अलिफ जोड़ेंगे तो ये ना होगा, तो नून में अलिफ जोड़ दीजिए ना। तो दाल में अलिफ जोड़कर दा और नून में अलिफ जोड़कर ना, ये हो गया आप लोगों का दाना। ठीक है, आगे बढ़िए छाता। तो सबसे पहला अक्षर क्या है, छ। छ को उर्दू में क्या कहते हैं, तो देखिए जिस तरह सी एच से च और सी एच में एक और एच जोड़ देते हैं, यानी कि सी डबल एच से छ, इन the same way Urdu में चे से च और चे में एच यानी कि हे जोड़ते हैं, तो चे एच से छ। तो देखिए यहाँ पर चे एच लिख दीजिए, यानी कि चे में एच मिलाकर हे मिलाकर इस तरह होता है उर्दू में छ। ठीक है, तो ये हो गया छ। बट इसको छा बनाना है ना, तो अलिफ तो जोड़ेंगे प्लस ता, ता को उर्दू में ते कहते हैं, तो यहाँ पर ते लिख दीजिए और प्लस अलिफ। तो अब इन दोनों को जोड़िए, छ में अलिफ जोड़ेंगे तो छा होगा। ठीक है, तो छ का छ पूरा लिख दीजिए और इसी यहाँ ये जो लास्ट वाला इंड है ना, इसी में आप लोग को ले जाकर अलिफ जोड़ देना है। तो छ में अलिफ जुड़कर छा हो गया और इस त में अलिफ जोड़ दीजिए, मिला दीजिए। तो इस त का इतना ही पार्ट उठाया जाता है, तो इतना पार्ट उठाकर इसी में अलिफ मिला दीजिए। तो देखिए त में अलिफ जुड़ गया तो ता हो गया, छा प्लस ता छाता। कितना आसानी से छाता लिखा गया। आगे बढ़िए ताज़ा। देखिए इस ज़ के नीचे ना बिंदु रहेगा, ठीक है, ताज़ा, ताज़ा होता है। तो ता को उर्दू में ते कहते हैं, तो यहाँ पर ते लिख दीजिए, ठीक है, प्लस अलिफ जोड़ेंगे ता बनाने के लिए, तो ये हो गया आप लोगों का ज़। ज़ को उर्दू में क्या कहते हैं, तो ज़े कहते हैं, तो ज़े लिख दीजिए, ठीक है, प्लस अब इसको ज़ा बनाने के लिए देखिए यहाँ पर जो है ना, भले ही हिंदी में ताज़ा होता है बट उर्दू में ताज़ा लिखा जाता है। देखिए यहाँ पर आप लोग सोच रहे होंगे कि ज़े में अलिफ जोड़कर इसको ज़ा बना देंगे, ठीक है, चलिए मैं आप लोग को यहाँ पर अलिफ जोड़ दे रही हूँ, ठीक है। तो, तो सबसे पहले इसको ता बनाइए, ते में अलिफ जोड़कर, ये हो गया आप लोगों का ता, और ज़े में अलिफ जोड़कर आप लोग सोच रहे हैं कि ऐसे ताज़ा लिखाएगा, बट उर्दू में ऐसे ताज़ा नहीं लिखा जाता है। लास्ट में ये जो अलिफ है ना, इसको अलिफ नहीं लिखा जाता है, लास्ट में हे लिखा जाता है। उर्दू में ताज़ा होता है, ताज़ा, ठीक है, ताज़ा। भले ही हिंदी में ताज़ा होता है, फ्रेश, ताज़ा। तो बट उर्दू में क्या होता है, ताज़ा, लास्ट में जे में क्या जुड़ जाएगा, हे जुड़ जाएगा, जे में हे, तो ये हो जाएगा आप लोगों का ताज़ा, ठीक है। अगर आप लोग को ताज़ा सच में लिखना है तो यहाँ पर अलिफ लिख सकते हैं, बट इस ताज़ा का उर्दू में कोई मतलब नहीं होगा, ठीक है। अगर ताज़ा आप चाहते हैं वो फ्रेश वाला ताज़ा, तो यहाँ पर हे लगाना पड़ेगा, तब इसका मतलब होगा उर्दू में ताज़ा, फ्रेश, ठीक है। बट यहाँ पर आप लोग अलिफ लगाएंगे तो उर्दू में वो मतलब ताज़ा का वो मतलब नहीं होगा, फ्रेश। तो ये हो गया आप लोगों का, ठीक है। आगे बढ़िए सारा। तो सारा में सबसे पहला अक्षर सा है, सा को उर्दू में सीन कहते हैं, तो यहाँ पर सीन लिख दीजिए, प्लस इसको सा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे, प्लस रा है तो रा को उर्दू में रे कहते हैं और रे से तो रा हो गया, बट इसको रा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, सीन में अलिफ जोड़कर सा बनाइए, तो सीन में अलिफ जोड़कर सा हो गया और रे में अलिफ जोड़ दीजिए तो रा, सीन में अलिफ जोड़कर सा और रे में अलिफ जोड़कर रा, सा प्लस रा सारा, ठीक है। आगे बढ़िए राधा। राधा में सबसे पहला अक्षर रा है, तो सबसे पहले रा को उर्दू में रे कहते हैं, तो रे लिख दीजिए, प्लस रे से तो रा हो गया, इसको रा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे, प्लस धा है, ध को उर्दू में क्या कहते हैं, तो जिस तरह डी से द, डी एच से ध, इन द सेम वे दाल से ध और दाल में हे मिलाकर ध, तो दाल में हे मिलाकर ध इस तरह लिखा जाता है, ठीक है। तो ये हो गया ध, बट इसको धा बनाना है ना तो अलिफ जोड़ना पड़ेगा, तो ये अलिफ जोड़ दिए। अब इस सबको मिलाइए, रे में अलिफ जोड़कर रा मिलाइए, रा बनाइए, तो रे में अलिफ सिर्फ इस तरह ले जाकर पास में रख देना है, तो रे में अलिफ जोड़कर ये हो गया रा, और अब धा को जोड़ना है, ध में अलिफ जोड़ना है, ठीक है। तो ध को पूरा जिस तरह ये लिखा है ना बिल्कुल उसी तरह लिख दीजिए, ये ध का ध लिख दिए। अब इसी में ना आप लोगों को अलिफ जोड़ना है, ध में अलिफ जोड़कर जोड़ेंगे तभी तो धा बनेगा ना, तो बस इसी के लास्ट में ये जो हे निकला है ना इसी में अलिफ ले जाकर जोड़ देंगे, तो रे में अलिफ जोड़कर रा हो गया और धा में अलिफ जोड़कर धा हो गया, तो रा प्लस धा राधा, ठीक, सिंपल। आगे बढ़िए नया। अब देखिए ये जो शब्दों को मैं आप लोगों को उर्दू में लिखना पढ़ना समझा रही थी, ये दो शब्द वाले थे और दोनों शब्द में आ मात्रा था, दोनों अक्षर में, सॉरी, ये जितने भी शब्द थे दोनों अक्षरों में आ मात्रा था, जैसे कि आ और ना, जा ना, दोनों में भी आ है, पहले वाला जो अक्षर है उसमें भी आ मात्रा आ रहा है और लास्ट वाले अक्षर में भी आ मात्रा आ रहा है, ठीक है, दोनों में भी आ आ मात्रा है दोनों अक्षर में। बट यहाँ पर देखिए नया, इसमें जो पहले वाला अक्षर है इसमें आ की मात्रा नहीं है, ये नॉर्मल न है, बट लास्ट वाला अक्षर देखिए इसमें आ की मात्रा है, न और या, लास्ट में या आ रहा है। उसी तरह गया, ठीक है, भरा, सजा, बसा, तो इसके लास्ट में क्या आ रहा है, आ की मात्रा है। अब इसको उर्दू में कैसे ट्रांसले कैसे उर्दू में लिखेंगे और पढ़ेंगे मैं आप लोगों को बताती हूँ। तो देखिए नया में सबसे पहला अक्षर क्या है, नौ, तो नौ को उर्दू में नून कहते हैं, तो नून यहाँ पर लिख दीजिए सिंपल, ठीक है। और उसके बाद से या है, तो य को उर्दू में क्या कहते हैं, ये कहते हैं, तो यहाँ पर ये जोड़ दीजिए, ठीक है, यहाँ पर ये लिख दिए। अब ये को या बनाने के लिए इसमें भी तो अलिफ जोड़ेंगे ना, तो यहाँ पर अलिफ जोड़ दीजिए। अब इन तीनों को मिलाइए, कैसे मिलेंगे अब यहाँ पर थोड़ा आप लोग ध्यान दीजिएगा।
ये नून है ना, नून का इतना ही पार्ट उठाया जाता है, तो इतना पार्ट उठा लीजिए, नून से ना हो गया। अब इसी में या जोड़ना है तभी तो नया बनेगा ना। तो या जोड़ने के लिए ये जो ये है ना, ये अपना शकल चेंज करके ऐसे वाला य बनेगा ये, ठीक है। ये या जो है किसी दूसरे हर्फ में, दूसरे लेटर में जुड़ता है ना, तो ये अपना शक्ल रूप चेंज कर लेता है और इस तरह बन जाता है। देख रहे हैं, नीचे दो ठो बिंदु आ जाता है और इस तरह, ठीक है। तो बिल्कुल उसी तरह यहाँ पर भी होगा, ये वाला य जो है यहाँ पर ऐसे हो जाएगा, देख रहे हैं, और यहाँ पर नीचे बिंदु हो गया, तो न और ये हो गया य। अब आप लोगों को या बनाना है, यानी कि लास्ट में अलिफ भी जोड़ना है। तो ये सिर्फ न और य हुआ है। अब या बनाने के लिए यहाँ पर अलिफ जोड़िए, लास्ट में सिर्फ अलिफ जोड़ दीजिए। तो देखिए नून से ना हो गया और ये से य हो गया और ये में अलिफ जुड़ गया, तो ये में अलिफ जुड़कर या, तो नौ प्लस या नया, ठीक है। आगे बढ़िए, गया। गया में भी सबसे पहला अक्षर क्या है, ग। तो ग को उर्दू में गाफ कहते हैं, तो गाफ लिख दीजिए प्लस या। तो या में सबसे पहले या को लिखिए, या को उर्दू में ये कहते हैं, इन द सेम वे जिस तरह यहाँ पर लिखे थे ना आप लोग, बिल्कुल उसी तरह यहाँ पर भी लिखेंगे। या को उर्दू में ये कहते हैं, छोटी ये प्लस ये आ, या बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे, तो यहाँ पर अलिफ जोड़ दी। अब तीनों को मिलाइए। ग का आप लोग जानते हैं इतना ही पार्ट उठाया जाता है, यानी कि गाफ का इतना ही पार्ट, तो इतना पार्ट उठा लीजिए इस तरह करके, इस तरह, ठीक है। अब मैं आप लोग को क्या बताई कि ये जो छोटी ये होता है, ये छोटी ये होती है, ये अपना शकल चेंज करके ऐसे वाला रूप ले लेती है। जब किसी दूसरे अक्षर में जुड़ती है तो ये ये वाला शकल चेंज करके ये वाला रूप ले लेती है, ये वाला शकल चेंज कर लेती है और इस तरह बन जुड़ जाती है। तो यहाँ पर भी ग तो है, अब इसमें य जोड़ने के लिए अब ये वाला ये नहीं, ये वाला अपना शकल चेंज कर लेगी, अब इस तरह जुड़ेगी। तो देखिए इस तरह जुड़ गई, ये हो गया आप लोगों का ग में य जुड़ गया। अब इसको या बनाना है ना, तो या बनाने के लिए लास्ट में सिर्फ अलिफ जोड़ दीजिए। तो ग हो गया, गाफ से ग, और ये यानी कि य में अलिफ जुड़ गया, तो य में अलिफ जुड़कर या, तो ग प्लस या गया, ठीक है। देखिए कितना आसान है। आगे बढ़िए, भरा। भरा में जो सबसे पहला अक्षर है वो है भ। भ को उर्दू में क्या कहते हैं और कैसे लिखते हैं, मैं आप लोग को शुरू में ही बताई थी कि बी से ब और बी एच से भ, इन द सेम वे उर्दू में बे से ब और बे में एच मिलाते हैं तो बे में एच यानी कि है मिलाकर भ हो गया, तो ये सिंपली भ लिख दिए। अब बात आती है रा की, भ और रा। तो रा को उर्दू में क्या कहते हैं, तो रे कहते हैं, तो रे लिख दीजिए। और रे से तो रा हो गया, बट इसको रा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे, तो ये अलिफ लिख दिए। अब तीनों को मिला दीजिए। ये जो भ है, बिल्कुल भ का भ यहाँ पर लिख दीजिए, तो ये हो गया आप लोगों का भ। अब र जोड़ना है इसमें, ठीक है, तो इसी भ में इस तरह र जोड़ दीजिए, तो ये तो भर हो गया। रा भरा हम लोग को लिखना है ना, तो ये भ में र जोड़ दिए तो ये भर हो गया। अब भरा बनाने के लिए लास्ट में ये जो अलिफ है ये जोड़ेंगे, तो भ से भ, ये हो गया भ और रे में अलिफ जुड़ गया तो क्या हो गया रा, तो भ प्लस रा भरा, ठीक है। आगे बढ़िए, सजा।
ठीक है, सजा, सज़ा होता है, सज़ा, ये ज़ के नीचे बिंदु रहता है, ठीक है। तो स को उर्दू में सीन कहते हैं, तो यहाँ पर सिंपली सीन लिख दीजिए। देखिए शुरू वाला जो अक्षर है ना, शुरुआत वाला, ये वो सिर्फ पूरा का पूरा लिखा जाएगा, भले ही लास्ट में ले जाकर जोड़ दिया जाता है। बट यहाँ पर देखिए सबसे पहले आप स, स है ना यहाँ पर सजा में, तो स को उर्दू में सीन कहते हैं, तो यहाँ पर सीन लिख दिए, प्लस ज़ा, ज़ को उर्दू में ज़े कहते हैं, तो यहाँ पर ज़े लिख दीजिए, प्लस जे से ज़ा हो गया, बट इसको ज़ा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे, तो ये अलिफ जोड़ दीजिए। अब तीनों को मिलाइए। सबसे पहले सीन का इतना ही पार्ट उठाया जाता है, आप लोग जानते हैं, तो ये हो गया, आप लोग सीन का इतना ही पार्ट उठा लीजिए, तो ये हो गया सीन से स, और इसी में आप लोगों को ज़ जोड़ना है, तो ये जो जे है यही वाले सीन में ले जाकर जोड़ देना है, तो ये हो गया जे से ज़। तो ये अभी स और ज़ ही जुड़ा है, अभी आ ये अलिफ जो है वो जोड़ेंगे तब ना सज़ा होगा, तो लास्ट में सिर्फ अलिफ ले जाकर खड़ा कर दीजिए, तो ये हो गया आप लोग का स और जे में अलिफ जुड़ गया तो ज़ा, तो स प्लस ज़ा सज़ा, सिंपल। आगे बढ़िए बसा, तो बसा में जो सबसे पहला अक्षर है ब, ब को उर्दू में बे कहते हैं, तो यहाँ पर बे लिख दीजिए, और स, स को उर्दू में सीन कहते हैं, और सीन से स हो गया, बट इसको सा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे, तो देखिए यहाँ पर ब जो है यहाँ पर बे का इतना ही पार्ट लिखें। अब तीनों को जोड़ना है तो तीनों को जोड़ेंगे तो बे का पहले इतना ही पार्ट उठाएंगे, तो ये हो गया ब। अब सा जोड़ना है तो देखिए सीन का इतना ही पार्ट उठता है, आप लोग जानते हैं, तो यहाँ पर उतना ही पार्ट लाइए। देखिए तीन ठो ये कोना निकला है ना, तो तीन ठो कोना यहाँ पर निकालना है। देखिए एक दो तीन, तीन कोना है ना, ये कोना आप लोग चार ठो मत निकाल दीजिए, नहीं तो गलत हो जाता है। तीन ठो ये जो कोना निकला है सीन का, तीन ही ठो आप लोग को निकालना है। तो देखिए ये बे से ब हो गया और इसी में सीन जोड़ दिए तो सीन से स हो गया। अब सा बनाना है तभी ना बसा होगा, तो इसी सीन में आप सीन के लास्ट में जो है ना आप लोग अलिफ जोड़ देंगे। तो देखिए बे से ब और सीन में अलिफ जुड़कर क्या हो गया, सा, तो बसा। ठीक है, आगे बढ़िए रखा। रखा में सबसे पहला अक्षर है र, र को उर्दू में रे कहते हैं, प्लस खा, ख को उर्दू में देखिए इस तरह लिखा जाता है, मैं आप लोग को बार बार बताई हूँ। ये हो गया ख प्लस इसको खा बनाने के लिए अलिफ जोड़ देंगे। तो देखिए जुड़ेंगे कैसे, जोड़ना बहुत ज़्यादा आसान है। ये जो र है ना रे, इसको रे इसी तरह का बिल्कुल उसी तरह लिख देना है, ये रे से र हो गया। अब खा, इन दोनों को जोड़ना है, ठीक है ना, तो ख को बिल्कुल उसी तरह उतार दीजिए, ये हो गया ख। अब इसी के लास्ट में ना अलिफ जोड़ेंगे तभी तो खा होगा, तो इसके लास्ट में अलिफ जोड़ दीजिए, तो रे से र और ख में अलिफ जुड़ गया तो खा, तो र प्लस खा रखा, सिंपल। ठीक है, तो यहाँ पर ध्यान दीजिए जितने भी ये दो अक्षर, ये दो अक्षर वाला शब्द है जिसके लास्ट में आ की मात्रा है, इसमें लास्ट में देख रहे हैं अलिफ, हर अक्षर के हर शब्द के लास्ट में क्या आ रहा है, अलिफ आ रहा है। नया में भी लास्ट में अलिफ, गया में भी लास्ट में अलिफ, भरा में भी लास्ट में अलिफ। क्यों? क्योंकि इस शब्द के लास्ट में आ की मात्रा है, इसीलिए इस शब्द के लास्ट में अलिफ आ रहा है। ये आप लोगों को ध्यान में रखना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मरा, मरा में सबसे पहला अक्षर है मीम, सॉरी म, म को उर्दू में मीम कहते हैं, तो यहाँ पर मीम लिख दीजिए, प्लस रा, रा को उर्दू में रे कहते हैं, रे से रा हो गया, बट रा बनाने के लिए अलिफ जोड़ दीजिए। इन तीनों को जोड़ना बहुत ज़्यादा आसान है। देखिए मीम का आप लोग जानते हैं इतना ही पार्ट उठाया जाता है। देखिए मीम का इतना पार्ट उठा लीजिए, मीम से माँ हो गया और बस रा जोड़ना है ना। देखिए इस इसी में र यानी कि रे जुड़ गया और अलिफ जोड़ दीजिए, तो मीम से माँ और इसी में रे जुड़ा है, देख रहे हैं ये रे जुड़ा है और रे में अलिफ जुड़कर रा, तो मीम से माँ और रे में अलिफ जुड़कर रा, तो मरा, सिंपल। आगे बढ़िए सड़ा, ठीक है, तो सड़ा में सबसे पहला अक्षर स है यानी कि सीन लिख दीजिए, सीन से स प्लस ड़ा, ड़ा को उर्दू में ड़े कहते हैं। मैं आप लोगों को बताई थी जब आप लोगों को अलिफ बे पे पढ़ाई थी तब, ठीक है। तो ये हो गया ड़े से ड़ा। अब ड़ा बनाने के लिए इसमें भी अलिफ जोड़ेंगे। अब ये तीनों को जोड़िए, सीन, सीन का इतना ही पार्ट उठाया जाता है, तो देखिए सीन से स हो गया और इसी और इसी में ड़े, ये जो ड़े है इसी में ले जाकर जोड़ेंगे, तो सीन में इसी में क्या कर दिया आप, ड़े जोड़ दिए, तो सीन से स हो गया और ड़े से ड़ा हो गया। बट आप लोगों को सड़ा लिखना है ना, तो ड़ा में अलिफ जोड़ना पड़ेगा तभी ड़ा होगा, तो ड़ा में बस यहाँ पर अलिफ जोड़ दीजिए, तो सीन से स हो गया और ड़े में अलिफ जोड़कर ड़ा हो गया, तो स प्लस ड़ा सड़ा, सिंपल। आगे बढ़िए खरा, खरा में सबसे पहला अक्षर ख है, तो यहाँ पर उर्दू में ख लिख दीजिए, लिख दिए ख प्लस रा, रा को उर्दू में रे कहते हैं। अब इसको रा बनाने के लिए अलिफ जोड़ दीजिए। ये तो बहुत ज़्यादा सिंपल है। ख का जिस तरह ये ख लिखा है ना, बिल्कुल उसी तरह ये ख उतार दीजिए, ये हो गया ख, और इसी में रा जोड़ना है ना, तो सबसे पहले रे, इसी ख में रे जोड़ दीजिए, तो ये हो गया ख में रा जोड़कर ख और रा हो गया। अब लास्ट में अलिफ जोड़ देना है, तो ख हो गया और रे में अलिफ जोड़कर रा हो गया, तो ख प्लस रा खरा, सिंपल। आगे बढ़िए दया, दया में सबसे पहला अक्षर है द, द को उर्दू में कहते हैं दाल प्लस या, या को उर्दू में यहाँ पर मैं आप लोग को बताई थी छोटी ये, तो छोटी ये लिख दीजिए। अब इसको या बनाने के लिए इसमें भी अलिफ जोड़ेंगे, तो इसको मतलब लिखना बहुत ज़्यादा आसान है। देखिए दाल से द, तो दाल बिल्कुल इन तीनों को जोड़ने के लिए दाल को बिल्कुल जिस तरह लिखा गया है उसी तरह लिखेंगे, तो ये हो गया आप लोगों का द। अब या, ये ये में छोटी ये में अलिफ जोड़ना है, तो कैसे जोड़ेंगे, मैं आप लोग को यहीं पर बताई कि ये जो छोटी ये है किसी दूसरे हर्फ दूसरे लेटर में जुड़ती है ना, तो अपना शकल चेंज कर लेती है और ऐसे अपना शकल बना लेती है, ठीक है। तो बिल्कुल उसी तरह यहाँ पर भी ये छोटी ये करेगी, दाल से तो द हो गया, बट ये जो ये है अपना शकल चेंज कर इस तरह कर लेगी, देखिए इस तरह, ठीक है। दो ठो नुक्ता रहेगा, दो ठो बिंदु, ये हो गया आप लोगों का य, और इसी में अलिफ इस तरह जुड़ जाएगा खड़ा होकर, ठीक है ना, ये डंडा, ठीक है। तो दाल से द और छोटी ये में अलिफ जुड़ गया, यानी कि ये अलिफ, ये में अलिफ जुड़कर या हो गया, तो द प्लस या दया, ठीक। आगे बढ़िए तारा, तारा में सबसे पहला अक्षर ता है, ता को उर्दू में ते कहते हैं, तो यहाँ पर ते लिखिए, सॉरी यहाँ पर अच्छा से बना दूँ, हाँ, तो ये ते से ता हो गया, बट यहाँ पर ता है ना, तो ता बनाने के लिए इसमें अलिफ जोड़ेंगे। फिर रा है, रा को उर्दू में रे कहते हैं और रा बनाने के लिए फिर अलिफ जोड़ेंगे। अब देखिए कैसे लिखेंगे? तो ते में अलिफ पहले जोड़िए, तभी तो ता होगा ना। तो ते में ये देखिए, ये हो गया आप लोगों का ते और इसी में अलिफ जोड़ दिए, तो ते में अलिफ जोड़ कर ता और रे में अलिफ जोड़ कर रा, तो ता प्लस रा, तारा हो गई। तो बहुत ज़्यादा सिंपल है। आगे बढ़िए, धागा। धागा में सबसे पहला अक्षर क्या है? ध। तो ध को उर्दू में कैसे लिखते हैं? तो इस तरह लिखते हैं, मैं आप लोग को वहाँ पर भी बताई थी ध, ठीक है ना। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, ध जिस तरह डी से ड, डी एच से ध होता है, उसी तरह दाल से दाल से ध और दाल में है मिलाकर ध होता है, उसी तरह यहाँ पर लिख देंगे ध प्लस, यहाँ पर आप लोग को धा लिखना है तो ध में अलिफ जोड़ देंगे, तो ये हो गया धा प्लस ग। ग को लिखिए, ग को उर्दू में गाफ कहते हैं, प्लस अलिफ, तो ये हो जाएगा। अब इन चारों को मिलाइए, धा, इस ध में अलिफ जोड़कर धा बनाइए। तो जोड़ेंगे कैसे? तो ये जो धा है बिल्कुल उसी तरह का उसी तरह उतार देना है। ये हो गया आप लोगों का धा। अब ये जो है है ना, इसी के लास्ट में इस तरह अलिफ ले जाकर जोड़ देना है, बस सिंपल। तो ये हो गया ध में अलिफ जोड़कर धा। अब ये जो ग है इसमें अलिफ जोड़ना है, तभी तो गा बनेगा ना। तो ग का सिर्फ इतना ही पार्ट उठाइए, तो देखिए इतना पार्ट उठा लिए। आप लोग जानते हैं ये वाला जो सीधा वाला पार्ट है यहाँ पर गोल हो जाता है, ठीक है। तो इस तरह ये ग हो गया और इसी में आप लोग अलिफ जोड़ देंगे, ठीक है। तो ये हो गया गाफ में अलिफ जोड़कर गा, तो धा प्लस गा, धागा, सिंपल। आगे बढ़िए, लास्ट है मारा। मारा में सबसे पहला अक्षर है माँ, तो माँ को उर्दू में मीम कहते हैं, तो मीम लिख दीजिए और माँ हो गया ये, बट इसको माँ बनाना है तो अलिफ जोड़िए। फिर रा है तो रा को उर्दू में रे कहते हैं और इसमें अलिफ जोड़ दीजिए। अब इन चारों को जोड़िए। सबसे पहले मीम में अलिफ जोड़कर माँ बनाइए, तो देखिए ये हो गया आप लोगों का मीम और इसी में अलिफ जोड़ दिए तो माँ हो गया, और ये हो गया आप लोगों का रे और इसी में आप लोग अलिफ जोड़ दिए तो क्या हो गया, मारा, माँ प्लस रा, मारा। तो ये था दो अक्षर से मिलकर बने आ मात्रा वाले शब्द, और वो भी नहीं तो वो शब्द जिसके शुरू में शुरुआत वाला जो अक्षर है उसमें भी आ मात्रा हो तो उसको कैसे उर्दू में लिखते हैं और पढ़ते हैं, और दोनों अक्षर में अगर आ मात्रा है तो उसको कैसे उर्दू में लिखते हैं, अगर लास्ट वाले अक्षर में आ मात्रा है उसको उर्दू में कैसे लिखते पढ़ते, ये सारी चीज़ें मतलब टोटल आप लोग समझ गए कि आ मात्रा वाले शब्द को कैसे उर्दू में लिखते हैं और पढ़ते हैं, ठीक है। उर्दू में लिखना और पढ़ना सीख गए। कोई भी कन्फ्यूज़न हो इससे रिलेटेड आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई अगर आप लोग को समझ में आया तो अब वीडियो को आप लोग लाइक कीजिए, सबसे ज़्यादा शेयर कीजिए अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर कीजिए, ठीक। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।